हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी? How is your preparation going on? I think सबकी अच्छी चल रही होगी। तो आज ना इस वीडियो में हम प्लस क्लास प्लस वन के four to five chapters complete करेंगे। इसी तरह मैं कोशिश करूँगी कि सारा प्लस वन और प्लस टू का कंप्लीट करा दूँगी, अगर अच्छे मतलब वो रिव्यूज़ आते हैं, मतलब मैं ट्राई करूँगी कि पूरा ही करा दूँ। ठीक है, तो let's get started. First chapter जो प्लस वन का है लिविंग वर्ल्ड, यहाँ से मतलब क्वेश्चन ना के बराबर आते हैं, यहाँ से इतने क्वेश्चंस नहीं आते हैं यहाँ। चलो, तो यहाँ पे हम देखेंगे जो लिविंग है, लिविंग वर्ल्ड, वर्ल्ड के अंदर जितनी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उसको हम इसमें स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उसके फीचर क्या होते हैं? जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनके अंदर ग्रोथ होती है, रिप्रोडक्शन करते हैं, इस तरीके से हमारे और क्या करते हैं, एबिलिटी टू सेंस इन्वायरमेंट, इस तरीके से बेसिक बेसिक इनकी कैरेक्टरिस्टिक होती है। मेन कैरेक्टरिस्टिक लाइक ये होम्योस्टेसिस करते हैं, मेटाबॉलिज्म इनके अंदर होता है। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म जैसे हम हैं, जितनी भी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं ये सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म की कैरेक्टरिस्टिक होंगी। अब है डाइवर्सिटी, इसमें क्या है, हमारा जो लिविंग पूरे वर्ल्ड है उसके अंदर ऑर्गेनिजम्स तो बहुत ज़्यादा हैं। अब क्या हुआ, ये जो डाइवर्सिटी है इसको कुछ पार्ट्स में डिवाइड किया गया ताकि क्या है ऑर्गेनिजम्स को कैरेक्टराइज किया जा सके। तो उसके लिए सबसे पहली ब्रांच तो जो थी that was nomenclature. Nomenclature में क्या किया गया, इनकी नेमिंग की गई, और ये जो नेमिंग थी that was universal. That was universal. Universal का मतलब क्या है, अगर हमें मतलब यहाँ मतलब इंडिया में अगर मुझे होमोसेपियंस बोलेंगे तो मैं ऑस्ट्रेलिया में जाऊंगी तो वहाँ भी मुझे होमोसेपियंस, मतलब that was universal in the whole world, ताकि कोई भी कन्फ्यूज़न ना हो स्पीसीज के अंदर। सेकेंड उसकी ब्रांच थी that was systematics. Systematic का मतलब हर चीज़ सिस्टम में थी, जैसे एक पूरा ऑर्डर था, पहले किंगडम अरेंज होंगे, फाइलम अरेंज होंगे, एवरीथिंग वाज सिस्टमेटिक। इस तरीके से एक और ब्रांच लॉन्च की। फिर एक और ब्रांच होती है that was classification. Classification में क्या किया, ऑर्गेनिजम्स को क्लासीफाई किया गया। तो इसके अंदर कुछ तो हमारी थी वो कुछ तो प्रोसेस थे जिसके थ्रू इनको क्लासीफाई किया। उसके बाद क्या हुआ, इनके अंदर थोड़े और चेंजेस हुए और कुछ मॉडर्न एड्स को यूज़ किया गया जिसकी वजह से इनको क्लासीफाई किया। अब एक एक करके इनको देखते हैं। बेसिक नोमेनक्लेचर में हम क्या पढ़ेंगे, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। बाइनोमियल, देखो नोमियल मतलब इनकी नेमिंग कर रहे हैं, बाई मतलब दो। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, जीनस और स्पीसीज, इन दोनों की क्या करेंगे, यहाँ पे नोमेनक्लेचर करेंगे। देखो अब ये नोमेनक्लेचर क्यों कर रहे हैं, ताकि जितने भी पॉसिबल डिस्प्यूट्स हों उनको ख़त्म किया जा सके। अब ये डिस ये जो नोमेनक्लेचर किया, ऐसे नहीं कोई भी उठा के नोमेनक्लेचर कर देगा। तो ये नोमेनक्लेचर करने के लिए किसको, जो प्लांट्स का नोमेनक्लेचर किया that was done by ICBN। इसकी फुल फॉर्म क्या होगी, international code for B for botanical, मतलब बॉटेनिकल किससे रिलेटेड हो जाएगा, प्लांट्स। और जो जूलॉजिकल होगी उसने की कैरेक्टर नोमेनक्लेचर एनिमल्स की। अब इसके रूल्स क्या थे बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के, बाइनोम बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर किसने की? कार्ल लाइनस ने। अब इसके यूनिवर्सल रूल्स हैं। एक तो ये जो भी नाम होंगे लेटिन के अंदर होंगे, ठीक है, कि कोई भी ओरिजिन हो, हमेशा इटैलिक्स में ही लिखे जाएंगे। अब जो फर्स्ट वर्ड होगा वो जीनस होगा, जैसे होमोसेपियंस हो गया, होमो सेपियंस। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये तो हो गया मेरा जीनस और ये हो गया मेरा स्पीसीज। अब जो जीनस होता है उसका फर्स्ट वर्ड तो कैपिटल होगा और जो स्पीसीज होगा उसका फर्स्ट वर्ड स्मॉल होगा। इटैलिक्स में हमेशा लिखे जाएंगे। व्हेन जब हाथ से हम लिखेंगे तो इनको हमेशा अंडरलाइन करना है, हमेशा अंडरलाइन करना है। और ये जो होता है मतलब बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर PGT में नहीं भी पूछा जाता बिकॉज थोड़ा ईजी हो जाता है, बट TGT में इसके रूल्स पूछे जा सकते हैं, ठीक है। एंड आई थिंक एक दो रूल्स इसके एक बार आए भी हुए हैं 2018 के क्वेश्चन पेपर में। Genus starts with capital letter, ये तो कैपिटल लेटर से होगा, जैसे मैग्नीफेरा इंडिका है हमारा, और स्पीसीज को हम स्मॉल लेटर से लिखेंगे। तो ये थी हमारी बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर की यूनिवर्सल रूल्स। फिर उसके बाद है हमारी सिस्टमेटिक। सिस्टमेटिक क्या होगा, ये भी एक ब्रांच ऑफ स्टडी है जिसके अंदर क्या होगा, different organisms and their diversity and relationship between them. अब जो भी ऑर्गेनिज्म है वो जिस भी इन्वायरमेंट में रह रहे हैं, इन सब के बीच में एक रिलेशन है, उस, उस ब्रांच को हम बोलेंगे सिस्टमेटिक्स। फिर है जो ये भी वर्ड हमारा लेटिन का है, दैट इज सिस्टम है। सिस्टमा मतलब सिस्टमिक, सिस्टमिक किसकी सिस्टमिक अरेंजमेंट, ऑर्गेनिजम्स की। अब कार्ल लिनियस था, उसने क्या एक बुक लिखी थी दैट वाज सिस्टमा नेचुरा, और उसका टाइटल था ये the scope of systematic was later enlarge. ये सब वैसे आपको मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगी मेरे Telegram चैनल पे, आप वहाँ से इसको पढ़ लेना। बाकी दैट ये इतना उसमें नहीं आता, एग्जाम में नहीं आता। फिर है क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन में क्या किया है इन्होंने, ग्रुप कर दिया अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग, जैसे, जैसे ग्रुपिंग कर दी कि ये किंगडम के अंदर डाल दिए, ये फाइलम के अंदर डाल दिए, मतलब प्रॉपर ग्रुपिंग कर दी। जो सेम सेम कैरेक्टरिस्टिक्स के थे उनको सेम सेम ग्रुप के अंदर डाल दिया। तो ये सब इनको क्लासीफाई किया गया है यहाँ पे, group into the, grouping into the convenient categories based on easily observable characters. We use convenient categories to study organisms. Organism को स्टडी करने के लिए हम एक कन्वीनियंट कैटेगरी होती है जिसको हम टेक्सा भी बोल देते हैं, और इसकी स्टडी को हम बोलेंगे टेक्सोनॉमी, जब हम डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के मतलब टेक्सा पढ़ेंगे। Next is modern taxonomic studies, external, internal, cell structure, development process, ये सारे अब हम मॉडर्न टेक्सोनॉमी में पढ़ते हैं। ये सारा इसमें फर्स्ट चैप्टर में इतना कुछ नहीं आता है।
फिर है टेक्सोनॉमिकल एड। टेक्सोनॉमिकल एड क्या होगा? टैक्सोनॉमी को पढ़ने के लिए जो एड यूज़ होती है, एड मतलब जो हेल्प यूज़ होती है ना, उसको हम बोल देते हैं टैक्सोनॉमिकल एड। इन्फो गैदर्ड, देखो जब भी एग्जाम में कोई क्वेश्चन नहीं भी आए ना तो क्या करना, आप वर्ड्स को ब्रेक करके देखना। टैक्सो मतलब यहाँ पे टेक्सोन हो जाएगा जैसे, ठीक है, टेक्सोन हमें पता चल गया एक ग्रुप है, मतलब एक तरीके से कैरेक्टराइज, कैरेक्टराइज किया गया है यहाँ पे। नोमे मतलब यहाँ पे कुछ ना कुछ नोमेनक्लेचर से रिलेटेड होगा, एड मतलब कुछ ना कुछ हेल्प यूज होगी। तो इस तरीके से भी अगर आप क्वेश्चंस को एलिमिनेट करने की कोशिश करोगे ना तो भी हो जाएगा। इन्फो गैदर्ड और actual specimen for, for primary source, यहाँ पे कुछ एक्चुअल स्पेसिमेन या फिर इंफॉर्मेशन को गैदर किया गया किसी प्राइमरी सोर्स से। प्राइमरी सोर्स मतलब कोई बेसिक सोर्स से, ठीक है, और उससे क्या की टेक्सोनॉमिक स्टडी की गई, सिस्टमेटिक्स। अब ये क्या क्या यूज़ किया इन्होंने, जैसे हर्बेरियम यूज़ कर लिया, botanical park, parks, zoological park, botanical museums, इस तरीके से इन्होंने काफ़ी यूज़ किया। अब की क्या होता है, key used for identification of plants and animals, ठीक है, बाकी ये सारा आप पढ़ लेना, इसमें कुछ नहीं है। इससे एक बार क्वेश्चन आया हुआ है, बस इस चैप्टर में एक बार इसी से क्वेश्चन आया हुआ है, वरना इस चैप्टर में क्वेश्चन नहीं आते। देखो इसको याद कर लो, सबसे नीचे स्पीसीज होती है जीनस, इन ये दोनों हम कहाँ पे हमने पढ़े अभी, बायनोमियल नोमेनक्लेचर में। किसने दिया है, कार्ल लायनस ने, ठीक है। फिर ऊपर सबसे ऊपर क्या होगा, सबसे ऊपर क्या होगा हमारा किंगडम होता है, डायनेस्टी, और किंगडम के नीचे होगा फाइलम। यहाँ पे कई बार डिवीजन भी लिखा मिल जाता है। फिर ये याद रख लो कॉफ, ठीक है, इस तरीके से याद कर लो। Kingdom, phylum, कॉफ, क्लास, ऑर्डर, फाइलम, इनका लिखा, इनका, इनका क्वेश्चन आ जाता है क्योंकि ये थोड़े से कंफ्यूजिंग हो जाते हैं, तो इसको याद रख लो कॉफ, ठीक है, खौफ है एग्जाम का तो कॉफ याद रख लो, और नीचे जीन, स्पीसीज और जीनस। तो इस तरीके से यहाँ से एक बार क्वेश्चन आया, अदरवाइज यहाँ से क्वेश्चन नहीं आया। Next chapter is biological classification. इसके अंदर क्या करेंगे, बायोलॉजी की क्लासिफिकेशन। तो बायोलॉजी में हम किसकी क्लासिफिकेशन करेंगे, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हमारे प्रेजेंट है, लाइक जितने भी बैक्टीरिया प्रेजेंट है, वायरस प्रेजेंट है, एल्गी प्रेजेंट है, फंजाई प्रेजेंट है, प्लांट्स प्रेजेंट है, एनिमल्स प्रेजेंट है, इन सब की हम क्लासिफिकेशन देखेंगे। तो इस चैप्टर में तो सबसे पहले हम जो देख रहे हैं बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में, दैट इज़ मोनेरा। मोनेरा क्या होता है, मोनेरा जितना जो है फाइलम, इसके अंदर सबसे जो इंक्लूडेड है मैक्सिमम दैट आर बैक्टीरिया, मतलब इसका सोल मेंबर बैक्टीरिया ही होता है, इसका सोल मेंबर बैक्टीरिया ही होता है। अब जो बैक्टीरिया होते हैं ये फोर शेप्स में हमें मिलते हैं, एक तो कोकस कोकाई शेप के, ठीक है, फिर हमारे स्पाइरल शेप के, विब्रियो हमारे कोमा शेप के होते हैं इस तरीके से, बेसिलस हमारे इस तरीके से। और ये जब बेसिलस होती है ये मोस्ट कॉमन फॉर्म होती है, Most common form is the bacillus. और कोकस में क्या होता है, अगर दो इस तरीके से कोकस प्रेजेंट है तो इसको हम डिप्लोकोकस बोल देते हैं, और इसी तरीके से एक पूरी चेन हो तो उसको हम बोल देते हैं स्ट्रेप्टोकोकस। अब देखो बैक्टीरिया का जो डायग्राम होता है वहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं, तो उसकी एक बेसिक मतलब जनरल जनरल सा याद कर लेते हैं, ठीक है। बाकी ना जब डेमो वीडियो डाली थी बैच के लिए तो वो अभी भी मतलब Achievers Academy की जो YouTube चैनल है ना उस पर आपको मिल जाएंगी, और वहाँ से भी अगर आप देख सकते हो अगर किसी को पूरा डायग्राम के साथ समझना है तो। देखो इस तरीके से हमारा बैक्टीरिया का डायग्राम होता है। ये बैक्टीरिया है, इसके बाहर अगर लूज लेयर प्रेजेंट होती है तो उसको तो हम बोल देते हैं स्लाइम लेयर, और यही लेयर थोड़ी सी थिक और टफ होती है तो इसको हम बोल देते हैं कैप्सूल, ठीक है। तो ये डिपेंड करती है। अब हमारी जो सेल एनवेलप होता है वो तीन लेयर्स का बना होता है, मतलब सबसे बाहर या तो स्लाइम लेयर होती है या कैप्सूल, फिर उसके बाद हमारी सेकेंड लेयर होती है, ठीक है, सेल वॉल, और उसके बाद हमारी तीसरी लेयर होती है दैट इज सेल मेम्ब्रेन। तो इन तीनों को मिला के हम क्या बोलते हैं, सेल एनवेलप। ये ग्लाइकोकैलिक्स है जो बनी होती है हमारी म्यूकोपॉलीसेक्राइड। म्यूको क्यों? बिकॉज इसकी सेल वॉल के अंदर क्या होते हैं, म्यूकोपेप्टाइड्स होते हैं, तो म्यूकोपॉलीसेक्राइड। अगर लूज लेयर है तो स्लाइम लेयर और थिक है तो कैप्सूल। सेकेंड लेयर फिर हमारी जो ये होती है सेकेंड लेयर होगी दैट इज, ये जो सेकेंड लेयर होगी दैट इज सेल वॉल. अब जो बैक्टीरिया की सेल वॉल किसकी बनी होती है, हमारी पेप्टिडोग्लाइकन। और ये जो पेप्टिडोग्लाइकन है इसके अंदर हमारे जो उसके मोनोमर्स होते हैं दो, ये होते हैं नैग और नैम, और ये इस तरीके से अल्टरनेट लगे होते हैं। एक नैग का होगा, एक नैम का बना दिया, फिर एक नैग का होगा, फिर एक नैम का, इस तरीके से होते हैं। और यहाँ पे क्या होती है, इनके बीच में क्रॉस लिंकेज होती है, इस तरीके से इनके बीच में क्रॉस लिंकेज होती है। इस तरीके से पेप्टिडोग्लाइकन हमारी इसमें बैक्टीरिया की सेल वॉल बनी होती है। तो आपको यहाँ पे इतना हो सकता है डिटेल में अगर बाई चांस चार, क्योंकि अब क्या होता है क्वेश्चन में चार पांच पॉइंट दे देते हैं, या तो एक चैप्टर से ही रिलेटेड दे देंगे या चार पांच चैप्टर्स के कहीं कहीं से कोई कोई पॉइंट दे देंगे, या करेक्ट इनकरेक्ट पूछते हैं, मेनली इनकरेक्ट पूछ लेते हैं कि सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। तो आपको पता होना चाहिए नैग और नैम, यहाँ पे नैम है, ये नैग और नैम यहाँ पे बने होते हैं। नेक्स्ट इज सेल मेम्ब्रेन. तीसरी होती है हमारी, ये तीनों मिला के क्या होती है, सेल एनवेलप जिसको हम बोलते हैं। एक सेकेंड, अब जो हमारी सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन जिसकी बनी होती है वो हमारी लिपिड्स की बनी होती है, लिपिड बाई लेयर। अब जो है बैक्टीरिया उसके अंदर हमारे बने होते हैं, देखो मीजोजोम्स, जो सेल वॉल होता है उसके अंदर यहाँ पे मीजोजोम्स भी प्रेजेंट होते हैं। मीजोजोम्स मतलब ऑर्गेनेलीज है, आपको ये डायरेक्ट यूँ भी पूछा जाए कि कौन कौन सी उसके अंदर प्रेजेंट होती है सेल उसके बैक्टीरिया के अंदर। तो मीजोजोम्स क्या होता है, ये ये जैसे हमारी सेल मेम्ब्रेन होगी, इसके अंदर इस तरीके से हमारी मीजोजोम्स है। ये फोल्डिंग है सेल मेम्ब्रेन की, ट्यूब्यूल फॉर्म में हो हो सकती हैं। जैसे ये तो वेसिकल फॉर्म में बना दी मैंने, ये कई बार इस फॉर्म में हो जाएंगी या कई बार इस तरीके से हो सकती हैं, मतलब इस तरीके से डिफरेंट फॉर्म में हमारी मीजोजोम्स होती हैं। नेक्स्ट इज क्रोमेटोफोर, इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। क्रोमेटोफोर हमारा प्रेजेंट होता है बैक्टीरिया में। क्रोमेटोफोर क्या होता है, ये इनफोल्डिंग है, इस तरीके से बस प्रेजेंट है और इसके अंदर हमारा क्लोरोफिल ए प्रेजेंट है, ठीक है। नेक्स्ट इज फ्लैजिला। फ्लैजिला से क्वेश्चन आता है। फ्लैजिला हमारा यहाँ पे जो सेल मेम्ब्रेन होती है इससे इस तरीके से अटैच होता है। Present in motile cell, absent कहाँ पे होता है, साइनोबैक्टीरिया के अंदर और कोकस के अंदर। पिलाई प्रेजेंट होंगी इस तरीके से हमारी छोटी छोटी, ये ट्यूबुलर शेप की होती है और कम नंबर में होंगी। फिम्ब्राई प्रेजेंट होती हैं जो ब्रिसल शेप की होंगी, अटैचमेंट के लिए हेल्प करती हैं। फिर हमारा प्लाज्मिड होता है, that is circular double stranded. फिर हमारा जो न्यूक्लियोइड इसके बीच में यहाँ पे प्रेजेंट होता है, this is the genomic DNA. Ribosome आपको पता होना चाहिए बैक्टीरिया में कौन सा होता है, सेवेंटी एस। इंक्लूजन बॉडीज़ प्रेजेंट होती हैं, इनका काम क्या होता है, स्टोरेज का। जैसे कुछ हैं जो ग्लाइकोजन स्टोर करती हैं, कुछ हैं जो सल्फर ग्रेन्यूल्स की फॉर्म में स्टोर करती हैं, फॉस्फोरस ग्रेन्यूल को स्टोर करती हैं। ये पूछा जाता है गैस वैक्यूल्स, गैस वैक्यूल्स किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, that is present in cyanobacteria, ठीक है। एक ये वाला आपको पता होना चाहिए, गैस वैक्यूल साइनोबैक्टीरिया में प्रेजेंट होते हैं। फिर है जो बैक्टीरिया, उसका न्यूट्रिशन कैसा होता है। एक तो उसका न्यूट्रिशन होता है दैट इज़ ऑटोट्रॉपिक, मतलब अपना खाना खुद बनाता है। तो इस ऑटोट्रॉपिक को भी हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक तो होता है कीमो ऑटोट्रॉपिक, मतलब केमिकल्स की हेल्प से अपना खाना बनाएगा, और दूसरा है फोटो ऑटोट्रॉपिक, मतलब लाइट की हेल्प से अपना खाना बनाएगा। अब जो केमिकल्स की हेल्प से बनाते हैं तो इनऑर्गेनिक केमिकल्स का यूज़ करके उसका डिग्रेडेशन करके अपना फूड सिंथेसिस करते हैं। तो इसके एग्जाम्पल हैं that is Nitrosomonas and Bacillus. जो नाइट्रोजन साइकिल गिवन है ना हमारी, ठीक है, प्लांट फिजियोलॉजी में, वहाँ पे ये एग्जाम्पल्स गिवन है, ठीक है। फिर अब फोटो ऑटोट्रॉप्स जो लाइट की हेल्प से बना खाना बनाते हैं, that are cyanobacteria, green sulphur bacteria and green non sulphur bacteria. फिर जो हमारे बैक्टीरिया होते हैं वो हेट्रोट्रॉपिक भी होते हैं, लाइक सेप्रोफाइटिक, मतलब डेड एंड डिकिंग मटेरियल पे फीड करेंगे, लैक्टोबैसिलस। सिम्बायोटिक, जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन में होते हैं, राइजोबियम एंड फ्रेंकिया। फिर हैं जो पैरासाइट की तरह होते हैं, दैट आर जो हमारी बॉडी में जैसे कॉलेरा कर देते हैं, टाइफॉइड करते हैं, टेटनस करते हैं, तो इस तरीके से हमारे कुछ पैरासिटिक भी होते हैं। फिर हमारी बात आती है मोनेरा में रिप्रोडक्शन की।
तो इसमें जो रिप्रोडक्शन होता है वो एसेक्सुअल भी होता है। किस तरीके से फिजन हो सकता है, जैसे यहाँ पे यूँ होता है, अमीबा के अंदर हो गया। अनफेवरेबल कंडीशन होती है तो जो बैक्टीरिया है वो स्पोर की फॉर्म में हो जाते हैं। ये स्पोर क्या होते हैं, जब अनफेवरेबल कंडीशन है उनके लिए फेवरेबल नहीं है, डॉर्मेंट स्टेज में सर्वाइव करते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे ही कंडीशन फेवरेबल आती है ये ग्रो कर जाएंगे। नेक्स्ट इज सेक्सुअल भी करते हैं। सेक्सुअल इसके अंदर थ्री टाइप्स का होगा, जैसे डीएनए, जैसे ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन, इस तरीके से ये सेक्सुअल भी करते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर क्या करेंगे, ये अपना डीएनए एंटर कर देंगे उसके अंदर, और इसका अब जिसके अंदर ये गया है, ज-, यानी होस्ट के अंदर गया है ना, तो ये अब जैसे देखो ये होस्ट बना दिया, इस होस्ट के अंदर ये वाला ये डीएनए चला गया और इस होस्ट के अंदर खुद का भी डीएनए था, तो ये जो पर्पल वाला ये वाला जो गया है ना, ये अंदर जाके इसको ट्रांसफॉर्म कर देगा, ठीक है। फ्यूज़न करके एक तरीके से पहले रिकम्बिनेंट बनेगा और फिर अपना ही डीएनए बना लेगा, मशीनरी पे टेक ओवर कर लेगा, तो ट्रांसफॉर्म कर देगा, डीएनए एंटर कर जाएगा। ट्रांसडक्शन में क्या होता है, प्लाज्मिड की हेल्प से होता है, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से एंटर करता है, one bacterium to other by virus. Conjugation में क्या होगा, इस तरीके से दो बैक्टीरिया हमारे एंटर करते हैं, बैक्टीरिया टू बैक्टीरिया प्लाज्मिड। फिर है types of bacteria. First bacteria that is archaebacteria. Archaebacteria वो होते हैं जो हमारी है, मतलब हार्श हैबिटेट्स में मिलते हैं। इसका एक एग्जाम्पल पूछा दा-, जाता है, that is Thermus aquaticus. Archaebacteria में हमारे सारे वो आएंगे जो हार्श हैबिटेट में, मतलब ज़्यादा जहाँ पे टेम्परेचर हाई होगा, ज़्यादा कूल होगा, सॉ-, सॉल्टी कंडीशंस होंगी, सॉल्टी कंडीशंस वाले हेलोफाइल्स, और इस तरीके से हमारे क्या होते हैं, अ, उनको हम आर्की बैक्टीरिया बोलते हैं। ये हार्श हैबिटेट्स हैं, जो एबनॉर्मल, अ, हैबिटेट्स हैं, वहाँ पे सर्वाइव क्यों कर पाते हैं, क्योंकि इनकी हैब-, इनकी जो सेल वॉल होती है वो डिफरेंट होती है, ज़्यादा थिक होती है, ठीक है। इनके अंदर जो आरएनए होता है वो भी सिक्सटीन एस आरएनए होगा। फिर है मिथेनोजेंस, जैसे हमारे जो मिथेनोजेंस होते हैं ये मीथेन प्रोड्यूस करते हैं, और ये मिथेनोजेंस हमारे मिथेनोकोकस उसके अंदर भी होता है, र्यूमिनेंट्स के अंदर। हेलोफाइल जो ज़्यादा सॉल्टी कंसनट्रेशन में होंगे, ये आ गया Thermus aquaticus. Thermo acidophile, thermo मतलब ज़्यादा गर्मी वाला, एसिड, तो यहाँ पे ये क्या होगा हमारे लिविंग एसिड हाई टेम्परेचर पे। साइनोबैक्टीरिया क्या करता है हमारा, फ्रेश वाटर में प्रेजेंट है, क्लोरोफिल ए ऑन क्रोमेटोफोर, ठीक है। साइनोफिशियन ग्रे-, ग्रेन्यूल्स इसके अंदर होते हैं और गैस वैक्यूल भी होता है। ये ब्लूम्स बनाती है हमारी पॉल्यूटेड वाटर में, जिससे हमारी क्या होती है, यूट्रोफिकेशन हो जाती है। इसके एग्जाम्पल हैं साइनोबैक्टीरिया के नोस्टोक, एनोबिना, एस्टे-, अ, ऑसिटेरिया और स्पिरुलिना।
फिर है हमारा जो माइकोप्लाज्मा होता है, ये बैक्टीरिया है और ये हमेशा एनएरोबिक कंडीशंस में सर्वाइव करता है और सेल वॉल इसमें प्रेजेंट नहीं होती, और इसमें सेल वॉल नहीं होती ना, इसीलिए इसको हम बोलते हैं जोकर ऑफ प्लांट किंगडम, क्योंकि ये अपने आप को चेंज कर पाता है, तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं जोकर ऑफ प्लांट किंगडम। ठीक है, ये क्वेश्चन एक बार पूछा भी गया था कि जोकर ऑफ प्लांट किंगडम कौन होते हैं, तो दैट इज माइकोप्लाज्मा। ये आया था 2020 में। फिर है हमारे प्रोटिस्टा। तो प्रोटिस्टा हमारे क्या होते हैं, यूनिसेलुलर हैं लेकिन यूकैरियोट्स हैं। अब यूकैरियोट्स हैं तो वो यूकैरियोट्स क्या होते हैं, जिनके अंदर वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है, तो वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होगा लेकिन यूनिसेलुलर है। इनका जो फूड होता है that is mode of nutrition, that is autotrophic, मतलब खाना खुद बनाते हैं, ऑक्सीजेनिक होता है, हेटेरोट्रॉपिक होगा। यहाँ पे जो फ्लैजिला प्रेजेंट होता है यूकैरियोट्स के अंदर, that is nine plus two flagella. अब हम पॉरी इसको प्रोटिस्टा को डिवाइड करेंगे थ्री पार्ट्स में। एक तो होगा chrysophytes, second is dinoflagellates and third is euglenoids. Chryso का मतलब क्या होता है, गोल्ड होता है, ठीक है, तो ये हमारे कुछ गोल्ड बियरिंग होंगे। तो इसके अंदर हमारे कौन से होते हैं, डाइएटम्स, डेस्मिड जो कि हमारी गोल्डन एल्गी है, और मेराइन वाटर में ये सब मिलते हैं। ये भी मेराइन में है, बस हमारे जो युगलिना है वो फ्रेश वाटर में, लेकिन फ्रेश भी कैसा होगा, स्टेगनेंट, एक जगह पे खड़ा है। अब है इनका फ्लैजिला, यहाँ पे तो कोई फ्लैजिला नहीं है, पैसिवली फ्लो करते हैं। अब डाइनो है तो मतलब दो, और फ्लैजिलेट्स तो दो फ्लैजिला हैं, तो इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दो फ्लैजिला और एक फ्लैजिला तो इस तरीके से लॉन्गिट्यू ट्रांसवर्स है और एक हमारा वो होता है लॉन्गिट्यूडनल, तो इस तरीके से हमारे दो फ्लैजिला होते हैं। और इनके ऊपर इस तरीके से हार्ड सी प्लेट्स होती हैं जो बनी होती हैं स्टिफ सेलुलोज प्लेट की, ठीक है। और जो युगलिना है इसके अंदर दो अनइक्वल फ्लैजिला, एक तो लंबा होता है एक छोटा होता है, ठीक है, और एपिकल होते हैं। ये फ्लैजिला वाला पॉइंट याद कर लेना इन दोनों का। Next is cell wall. Cell wall क्या होती है, यहाँ पे जो क्रिसोफाइट्स हैं, यहाँ पे क्या होता है, जैसे डाइएटम्स हैं, डाइएटम्स के में क्या होता है, सिलिका काफ़ी प्रेजेंट होता है, तो जहाँ पे जैसे काफ़ी टाइम तक अगर डाइएटम्स रह भी जाते हैं ना, तो उस अर्थ को वहाँ पे सिलिका बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होगा, तो उस अर्थ को हम सिलिकेशियस अर्थ भी बोल देते हैं। तो यहाँ पे सेलुलोज सेल वॉल है, सिलिका प्रेजेंट होगा और सेल लाइक सोप केस, इस तरीके से इनकी शेल होती है, सोप केस की तरह, ठीक है। तो वो सोप केस वाली किसकी होती है, हमारी क्रिसोफाइट्स की। क्लोरोफिल ए होता है, डाइनोफ्लैजिलेट्स में क्लोरोफिल ए के साथ हमारा फाइकोइरिथ्रिन भी होता है। यूग्लेनॉइड्स में क्लोरोफिल ए है, बी प्रेजेंट होगा।
अब हमें पता है कि यहाँ पे ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन भी कैसा है, ऑक्सीजेनिक। तो ऑक्सीजेनिक, ऑक्सीजेनिक और यहाँ पे फोटोसिंथेटिक। यहाँ पे देखो ये आ गई डाई एटमस अर्थ फॉर्म हो जाती है इंडस्ट्री, क्योंकि जो डाई एटम्स हैं उनकी जो सेल वॉल होती है दैट इज़ इनडिस्ट्रक्टिबल, मतलब टूटती नहीं है, काफ़ी टाइम तक वहीं पे रहती है, तो इसीलिए वो जो अर्थ है ना वो बन जाती है डाई एटमस अर्थ। ये चीफ प्रोड्यूसर्स हो जाते हैं, ठीक है, और ओशियन फिल्ट्रेशन ये सब में यूज़ होते हैं। एक इससे क्वेश्चन आता है जो यहाँ पे इसका एग्जाम्पल है गोनोलॉक्स, ठीक है, डायनोफ्लैजिलेट्स में ये कि हमारा रिस्पॉन्सिबल होता है रेड टाइड के लिए। फिर यहाँ पे हमारे प्रीडेटर्स प्रेजेंट है। नेक्स्ट इज प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ से क्वेश्चन जो आता है दैट इज, देखो जो हमारा प्लाज्मोडियम है ना, जो मलेरिया कोज करता है, वो भी एक प्रोटोजोन है, ठीक है। ये प्रीडेटर्स होते हैं और पैरासिटिक। अब प्रोटोजोआ को भी हम डिवाइड करते हैं अमीबॉइड में, flagellated, ciliated and sporozoans. Amoeboid amoeboid हमारे कौन से होंगे जो इस तरीके से अमीबा की वाली मूवमेंट दिखाते हैं। तो ये फ्रेश वाटर में भी हैं, मेराइन में भी। अब जो अमीबा है उसका जो ये पार्ट जो मूवमेंट करता है उस पार्ट को हम बोलते हैं सूडोपोडिया, ठीक है, उस पार्ट को हम बोलते हैं सूडोपोडिया, जो कैप्चर करेगा प्रे को और मूवमेंट करके फूड भी अपना कैप्चर करता है और अंदर वैक्यूल्स की हेल्प से वो डाइजेस्ट हो जाता है। मेराइन हैव सिलिका की शेल्स। सेकेंड इज फ्लैजिलेटेड, वो यहाँ पे इंक्लूड होंगे जिनके अंदर फ्लैजिला होता है। इसका एग्जाम्पल होगा हमारा ट्रिप्नोसोमा। ट्रिप्नोसोमा हमारा कौन सा, जो स्लिपिंग सिकनेस करता है। फिर है सीलिएटेड, जैसे पैरामीशियम, जैसे होता नहीं हमारा पैरामीशियम, इस तरीके से इनके बाहर यूँ सीलिया होते हैं, तो ये बाहर से यूँ फूड लेते हैं इन सीलिया की हेल्प से, और ये फूड हमारा यहाँ गुलेट के थ्रू अंदर पैरामीशियम इंजेस्ट कर लेता है। फिर है स्पोरोजोन्स, जैसे हमारा प्लाज्मोडियम, और प्लाज्मोडियम से एक क्वेश्चन हो रहा था, ये हीमो हीमो ये आया था HTET TGT 2018 में, ठीक है। हीमोजोइन हमारे ब्लड में रिलीज़ करते हैं, जिसकी वजह से ये चिलिंग होती है, मतलब ठंड लगती है। फिर है फंजाई। फंजाई में क्या होता है, जो फंजाई होती है दैट इज़ मेनली फिलामेंटस, लेकिन जो हमारी यीस्ट होगी वो यूनिसेल वो होती है, फिलामेंटस नहीं होती, सॉरी। फिर है हमारी जो फंजाई होती है वो चार टाइप्स की होती है। एक होती है फाइकोमाइसीट्स, एक होती है ascomycetes, third is basidiomycetes and fourth is deuteromycetes. अब क्या होता है हमारा, इन सब के अंदर क्या होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है तीनों के अंदर, लेकिन जो ड्यूटेरियोमाइसीट्स है उसके अंदर जो ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो अब्सेंट होगा, इसीलिए जो ड्यूटेरियोमाइसीट्स होती है हमारी उसको हम बोलते हैं फंजाई इम्परफेक्टाई, ठीक है। इम्परफेक्ट है फंजाई क्योंकि ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन यहाँ पे अब्सेंट होता है।
देखो फाइकोमाइसीट्स क्या होगी हमारी, ये आपको ये वाला पॉइंट याद रखना है कि कौन सी एसेप्टेट है एंड कौन सी सेप्टेट है। तो अकले, अकेली हमारी जो फाइकोमाइसीट्स होती है दैट इज एसेप्टेट, बाकी सेप्टेट होती है, ठीक है। बाकी इनकी मतलब जो और कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर हमारी एसेक्सुअल स्पोर्स, एसेक्सुअल स्पोर्स यहाँ पे हमारे कौन से होते हैं, एंडोजीनियस। दोबारा बता रही हूँ, ये वाली तो डेमो क्लासेस शायद अभी भी YouTube पे इस पे Achievers Academy की उस पे हैं, चैनल पे है, YouTube चैनल पे, ठीक है, इसी पे तो आप वहाँ पे भी देख सकते हैं। एंडोजीनियस होंगे मतलब अंदर ये स्पोर्स बनते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक्सोजीनियस और यहाँ पे बेसिडियोमाइसीट्स में एब्सेंट है। फिर है सेक्सुअल स्पोर्स, यहाँ पे तो एस्कोस्पोर्स होते हैं, यहाँ हमारे बेसिडियोकार्प के अंदर बेसिडियोस्पोर्स होते हैं। अब इनके एग्जाम्पल से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। फाइव इनका आपको पता होना चाहिए, एग्जाम्पल से इनके इनके एग्जाम्पल कर लेना। और एग्जाम्पल तो क्वेश्चन कहाँ से कर लेना आप, टॉपर से कर लेना, वेदांतु से, डाउटनट से, इनसे ना एल्गी और फंजाई के क्वेश्चन थोड़े से लगा लेना, एल्गी और फंजाई के, ठीक है। इसका एग्जाम्पल होगा एल्ब्यूगो। एल्ब्यूगो क्या कोज करता है हमारा वाइट रस्ट। फिर है राइजोपस और म्यूकर। सेकंड एस्कोमाइसीट्स, उसका एग्जाम्पल हमारे कौन से होते हैं, यीस्ट, जो कि नॉन फिलामेंटस है, एक्सेप्शन भी हमने पढ़ा। फिर है क्लेविसेप्स, जो हमारी एक एलएसडी होती है। एस्परजिलस एफ्लाटॉक्सिन रिलीज करता है, ये क्वेश्चन एक बार आ चुका है कि एफ्लाटॉक्सिन कौन सी स्पीसीज रिलीज करती है, तो that is released by Aspergillus. Citric acid भी हमारा रिलीज करता है एस्परजिलस, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है। फिर यहाँ पे जो पेनिसिलियम है वो हमारे रिलीज करते हैं, उससे हमें ऑब्टेन होते हैं मॉरल्स एंड ट्रफल्स, और ये जो मॉरल्स एंड ट्रफल्स होते हैं ये एडिबल होते हैं। फिर है न्यूरोस्पोरा से हमें क्या ऑब्टेन होता है, बायोकेमिकल और जेनेटिकल स्टडीज़, ठीक है। ये एनसीईआरटी में भी डायग्राम, ये एग्जांपल्स प्रॉपरली गिवन है, तो आप ये अच्छे से कर लेना फंजाई वाला टॉपिक। फिर है हमारी थर्ड बेसिडियोमाइसीट। बेसिडियोमाइसीट की एक हमारी स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, दैट इज बेसिडियोमाइसीट्स के अंदर डोलिपोर सेप्टा प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन आया हुआ है हमारा 2020 में, तो डायरेक्ट ये क्वेश्चन पूछना है कि डोलिपोर सेप्टा किस में प्रेजेंट होता है, तो that is present in basidiomycetes. इसके एग्जाम्पल होंगे टोडस्टूल, पफ बोल्स, ये भी क्वेश्चन आता है पफ बोल्स किसको बोलते हैं, तो बेसिडियोमाइसीट्स को। अगैरिकस जो कि एडिबल होती है, यूस्टेल्गो जो स्मट कोज करता है, और पक्सीनिया रस्ट कोज करता है, ठीक है। ये दोनों पूछा। पक्सीनिया ग्रामिनिस का एक बार पूछा गया हुआ है, तो दैट इज वो क्या करता है, रस्ट कोज करता है। फिर है फोर्थ हमारी ड्यूटेरियोमाइसीट, जिसको हम फंजाई इम्परफेक्टाई बोलते हैं। इसका एग्जाम्पल है कोलियोट्राइकम। इससे भी क्वेश्चन आया है, ये हमारी डिजीज कोज करता है red rot of sugar cane.
ठीक है, और इनसे भी हमारे क्वेश्चन आते हैं, इनके एग्जाम्पल से क्वेश्चन आते हैं। देखो इस तरीके से दिखाते हैं। देखो रस्ट ऑफ वीट एक बार आया हुआ है, तो कौन कोज करता है? पक्शीनिया ग्रामिन्स। और पक्शीनिया हमारा किसका पढ़ा हमने? बेसिडियोमाइसीट्स। ठीक है, फिर हमारा Albugo candida, white rust of crucifers, जिन पे जिनको मैं बता रही हूँ ना वो वो इंपॉर्टेंट है, वो वो कर लेना। फिर है कोलियो ट्राइकम फैल्केटम, जो हमारा कोज करता है red rot of sugar cane. और ये दो बार क्वेश्चन आया हुआ है HTET में, और प्रीवियस मतलब राजस्थान वाले में भी आया है और काफ़ी जगह आया है, तो ये काफ़ी बार पूछा जाता है। तीन तो ये हमारे ऊपर वाले में से करने हैं। फिर ये हमारी एथलीट फुट कौन कोज करता है? एस्पर एपिडर्मायोफाइटोन। कैंडिडस, कैंडिडस वाला इजी है, कैंडिडा एल्बिकन्स। फिर है ये वाला रहने देना, एस्परजिलोसिस एस्परजिलस यूज करती है। नेक्स्ट इज वायरस। वायरस से क्वेश्चन आते हैं। वायरस क्या होता है? ए सेलुलर, मतलब सेल प्रेजेंट नहीं होते। वायरस से हर बार एक क्वेश्चन आ जाता है। जो टर्म है वायरस वो किसने दी थी हमारी? लुइस पाश्चर ने। जो मोजाइक डिजीज़ है टबैको की वो दी थी इवानोव्स्की ने। ठीक है, ये चारों नाम पता होने चाहिए। पहला जो वायरस डिस्कवर किया था that was TMV, tobacco mosaic virus. फिर है जो वायरस होता है, ठीक है, जो वायरस होता है उसके बाहर प्रोटीन कोट प्रेजेंट होता है और उसके अंदर हमारा जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होगा। अब यहाँ पे क्या होता है, ये जो प्रोटीन कोट होता है ये यहाँ पे इस तरीके से उसका डायग्राम एनसीईआरटी में गिवन है, इस तरीके से कैप्सोमियर की यूनिट्स हैं होती हैं यहाँ पे। ठीक है, जो हेलिकल भी हो सकती हैं, पॉलीहेड्रल भी। जेनेटिक मटेरियल ये आपको याद करना है। जो बैक्टीरियोफाज होता है, देखो इसके अंदर या तो डीएनए प्रेजेंट हो सकता है या आरएनए प्रेजेंट हो सकता है। ठीक है, दोनों नहीं प्रेजेंट होंगे। बैक्टीरियोफाज के अंदर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है। Plant virus single stranded DNA, animal virus के अंदर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए या फिर सिंगल स्ट्रैंडेड या फिर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। फिर टीएमवी, एचआईवी, मम्प्स, इन्फ्लुएंजा के अंदर अगर ये आपको नहीं भी याद रहते ना तो ये वाली नीचे वाली टर्म्स से क्वेश्चन आए हुए हैं। ठीक है, ये चार तीन चार बार क्वेश्चन आए हुए हैं वायरॉइड्स, वायरोइंस और प्रायोन्स से। फिर है वायरॉइड्स। वायरॉइड्स किसने डिस्कवर किए? टीओ डाइनर ने। इनके अंदर प्रेजेंट है सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। ठीक है, ये दोनों बहुत बार ये वाला पूछा जाता है और इसके अंदर ये पूछा जाता है कि प्रोटीन अकेला किसके अंदर प्रेजेंट होता है। ठीक है, यहाँ पे नो प्रोटीन कोट वायरॉइड्स के अंदर, लो मॉलिक्यूलर वेट और डिजीज़ कोज करते हैं पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज़। फिर है प्रायोन्स, इनके अंदर प्रोटीन ओनली, ये किसकी वजह से होता है? जो प्रोटीन वो होती है ना, फोल्डिंग हो जाती है, प्रोटीन की फोल्डिंग में प्रॉब्लम आ जाती है। वायरस के साइज़ के इक्वल होता है और डिजीज़ होगी मैड काउ डिजीज़। लाइकन्स जो क्या करेंगे, सिम्बायोटिक एसोसिएशन एल्गी और फंजाई की।
तो फंजाई की, फंजाई को बोलेंगे माइकोबायोंट और एल्गी को फाइकोबायोंट, ठीक है। अब जो लाइकन्स होते हैं ये क्या होते हैं, पॉल्यूशन इंडिकेटर। जहाँ पे भी पॉल्यूशन होगा लाइकन्स ग्रो नहीं करेंगे और लाइकन से हमें लिटमस पेपर भी मिलता है। फिर है माइकोराइजा। माइकोराइजा क्या होती है, ये भी एसोसिएशन होती है प्लांट की रूट्स के साथ फंजाई की, ग्लोमस की फॉस्फोरस के साथ। ये, ये वाला एग्जाम्पल भी हमारा जहाँ पे नाइट्रोजन फिक्सेशन है वहाँ पे भी गिवन है और एक जगह पे और गिवन। हाँ, नाइट्रोजन फिक्सेशन वाली जो हमारी लास्ट में तीन टॉपिक्स वो है ना, तीन पॉइंट्स, उस वहाँ पे गिवन है। जिम्नोस्पर्म्स में पाइनस की एक्टोमायरा, एक्टोमायराइजा, माइकोराइजा, एंजियोस्पर्म्स की ऑर्चिड के साथ एंडोमाइकोराइजा। फिर है हमारा प्लांट किंगडम, उसके जनरल फीचर्स। प्लांट किंगडम किसी को करना है तो आप मेरे चैनल है सक्सेस प्लेटफॉर्म, उसके ऊपर मैंने प्लांट किंगडम पूरा करा रखा है और अच्छे से लाइफ साइकिल्स वगैरह सारा पूरा प्रॉपरली करा रखा है। अगर कोई वहाँ पे नहीं देखा है तो मतलब वहाँ पे देख सकता है। देखो एम्ब्रियोफाइटा, एम्ब्रियोफाइटा का मतलब क्या होगा, जो एम्ब्रियो फॉर्म यहाँ पे नहीं होते, तो एल्गी इज़ नॉन एम्ब्रियोफाइटा, बाकी इन तीनों के अंदर होते हैं, चारों के अंदर। फिर है मियोसिस, जाइगोट के अंदर मियोसिस किस किस के अंदर होता है, हमारा एल्गी के अंदर होगा, बाकी सब में एब्सेंट होगा। हैप्लॉयड, हैप्लॉयड का क्या मतलब होगा, इनकी जो डोमिनेंट फेज होगी दैट इज़ गैमीटोफाइट। यहाँ पे ये हैप्लॉयड मतलब प्रेजेंट होगा, यहाँ भी प्रेजेंट है, तो यहाँ पे तीनों में प्रेजेंट नहीं है। फिर है ट्रैकियोफाइटा। ट्रैकियोफाइटा का मतलब क्या है, वेस्कुलर बंडल्स नहीं है। और ट्रैकियोफाइटा से क्वेश्चन आया था, ये पूछा गया था कि चलो बताती हूँ, यहाँ पे वेस्कुलर बंडल नहीं है, नहीं है। सबसे पहले जो हमारे वेस्कुलर बंडल आए that was in pteridophytes. Question क्या आया था 2021 में कि वेस्कुलर क्रिप्टोग्राम्स कौन से होते हैं, वेस्कुलर क्रिप्टोगैम्स कौन से होते हैं। तो वेस्कुलर मतलब सबसे पहले जाइलम फ्लोएम, वेस्कुलर बंडल किसके अंदर आए, तो वो आए थे हमारे जो टेरेस्ट्रियल प्लांट है उसके अंदर टेरिडोफाइट। क्रिप्टोग्राम्स इनको क्यों बोलते हैं, क्योंकि इनके अंदर सीड नहीं है। ये दोनों हमारे फेनेरोग्राम्स होते हैं जिनको हम सीड बियरिंग बोलते हैं। ये तीनों हमारे क्रिप्टोग्राम्स हैं, ठीक है। ये सॉरी, ये तो थैलोफाइटा हो जाती है, तो ये हमारे क्रिप्टोग्राम्स है। तो वेस्कुलर क्रिप्टोग्राम हमारे होंगे टेरिडोफाइटा। ये क्वेश्चन काफ़ी बार काफ़ी जगह पूछा जाता है कि वेस्कुलर क्रिप्टोग्राम्स कौन से होते हैं, तो दैट इज टेरिडोफाइटा। देखो फिर इनकी लाइफ साइकिल बता रही हूँ, लाइफ साइकिल वहाँ पे प्रॉपरली मैंने एक्सप्लेन की है, तो लाइफ साइकिल आपने मतलब देख ली होगी सबने। तो लाइफ साइकिल क्या होती है, जो हैप्लॉन्टिक किन के अंदर होगी, जिनके अंदर गैमेटोफाइटिक फेस डोमिनेंट होगा, इसके अंदर हैप्लोडिप्लॉन्टिक दोनों के अंदर, ये दोनों डिप्लॉन्टिक होंगे। डोमिनेंट फेज यहाँ पे देखो गैमेटोफाइट है, यहाँ पे देखो हैप्लोडिप्लॉन्टिक है, मतलब स्पोरोफाइट भी है गैमेटोफाइट भी है, लेकिन ज़्यादा देर तक कौन सा होता है, गैमेटोफाइट। इसके अंदर ये हैप्लोडिप्लॉन्टिक के अंदर स्पोरोफाइट, ये डिप्लॉन्टिक है तो इनके अंदर जो डोमिनेंट फेज होगा दैट इज स्पोरोफाइट।
फिर हमारे टेरिडोफाइट से यहाँ से क्वेश्चन आते हैं कि टेरिडोफाइट में मेनली जितने भी स्पीसीज होती हैं वो होमोस्पोरस होती हैं, लेकिन कुछ होती हैं एक्सेप्शन जो हेट्रोस्पोरस होती है, तो हेट्रोस्पोरस से पूछ लिया जाता है। या फिर क्वेश्चन इस तरीके से गिवन हो जाता है कि तीन स्पीसीज हेट्रो दे दी, इनमें से होमोस्पोरस कौन सी है। तो हेट्रोस्पोरस होती है हमारी साल्वेनिया, स्लेजिनेला, आइसोइड्स, मार्सिलिया। ठीक है, तो इस तरीके से गिवन है। ये 2020 में भी आया है, 21 में भी आया है, मतलब ये क्वेश्चन आता है, काफ़ी बार आता है। और एक इनके अंदर एक चीज़ और थी, यहाँ से हमारी प्री सीड फॉर्मेशन स्टार्ट हुई थी। फिर देखो एल्गी के अंदर हमारी एल्गी को हम डिवाइड करते हैं तीन पार्ट्स में, green algae cyanophyceae, brown algae phycophyceae, red algae rhodophyceae. अब जो ग्रीन एल्गी होती है वो फ्रेश और मेराइन दोनों में मिलेगी, ये सिर्फ मेराइन वाटर में और ये मेनली मेराइन में होती है। अब जो ग्रीन एल्गी है हमारी वो फिलामेंटस भी होती है। फिलामेंटस के एग्जाम्पल होंगे यूलोथ्रिक्स, स्पायरोगैरा और क्लेडोफोरा। फिर है हमारी यूनिसेलुलर एल्गी जो होती है दैट इज़ मोटाइल, कौन सी होगी? क्ले, क्लेड, क्लेमाइडोमोनास, और नॉन मोटाइल होगी क्लोरेला। ये स्पेस ट्रैवलर्स भी यूज़ करते हैं। फिर जो वोल्वोक्स होता है वो कॉलोनियल कॉलोनी में इस तरीके से हमारी प्रेजेंट होती है। ठीक है, एल्गी वाले पेज पे जो ये सारे डायग्राम्स हैं ना, ये प्रॉपरली स्टडी करने हैं आपको। फिर अब ब्राउन एल्गी के हमारे एग्जाम्पल्स होंगे फ्यूकस, अच्छा एग्जाम्पल यहाँ पे नहीं लिखे हैं अभी, फिलामेंटस लेस, और ये यहाँ पे तीन पार्ट्स होते हैं इस तरीके से। एक तो नीचे पार्ट हो गया जो अटैचमेंट के लिए होल्ड फास्ट, फिर उसके ऊपर हमारे इस तरीके से स्टाइप होगी, और फिर हमारे यहाँ पे इस तरीके से होल्ड फास्ट होता है। वहाँ पे प्रॉपरली डायग्राम है, मेरी अच्छी ड्राइंग नहीं आई तो मैंने गंदा सा बनाया। ठीक है, सेल वॉल यहाँ पे सेलुलोज, एल्गी की सेल वॉल किसकी बनी होती है? सेलुलोज की है, पैक्टिन जो आउटर सेल वॉल होगी। यहाँ पे सेलुलोज और ब्राउन में कौन सी प्रेजेंट होती है? एल्गिन, और यहाँ पे रेड के अंदर प्रेजेंट होगी कैरागिन। अब देखो फ्लैजिला, जो रेड एल्गी है उसके अंदर फ्लैजिला एब्सेंट है, और जो ग्रीन एल्गी है उसके अंदर फ्लैजिला हमारे दो से आठ होते हैं, और जो ब्राउन एल्गी है उसके अंदर अनइक्वल होंगे। फिर ये पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट है, जो यहाँ पे ना पायरोनॉइड्स प्रेजेंट है, डायरेक्ट पूछा जाता है पायरोनॉइड्स कहाँ पे प्रेजेंट है, तो ग्रीन एल्गी के अंदर है। और इन पायरोनॉइड्स का काम क्या होता है, ये करते हैं starch, store the starch besides the protein. ठीक है, इसके स्टोरेज आपको ब्राउन में लेमिनेरियन स्टार और यहाँ पे फ्लोरेडियन स्टार्च। पिगमेंट याद कर लेना, A B A C A D, मतलब ए ए ए फिर बी सी डी। ठीक है, ये ग्रीन एल्गी, ब्राउन एल्गी और रेड एल्गी।
एक फ्यूकस से क्वेश्चन आता है, फ्यूकस का वो डायग्राम आप जब पढ़ोगे तो इसमें आप देखना एयर ब्लेडर्स प्रेजेंट होते हैं, ये पूछा जाता है कई बार, ठीक है। HTET में नहीं आया पर एक जगह मैंने पढ़ा था शायद K V S में, पर ये क्वेश्चन आया है कि एयर ब्लेडर्स प्रेजेंट होते हैं, तो वो किसके अंदर हैं, फ्यूकस के अंदर। डायग्राम्स को अच्छे से पढ़ लेना थोड़ा। फिर है एल्गी की जो लाइफ साइकिल होती है वो हैप्लॉन्टिक। हैप्लॉन्टिक का मतलब यहाँ पे जो डोमिनेंट फेज होगा दैट इज गैमीटोफाइट। तो गैमीटोफाइट डोमिनेंट फेज है तो हैप्लॉइड होगा। अब जो गैमीटोफाइट है इसके अंदर माइटोसिस होगी, तो गैमीटोफाइट से हमें क्या मिलते हैं, गैमिट्स मिलते हैं, तो गैमिट्स मिल गए। अब हैप्लॉइड बॉडी थी तो हैप्लॉइड ही गैमिट मिला है। अब जो गैमिट्स हमें मिले उनका फर्टिलाइजेशन हम कराएंगे और हमें मिलेगा जाइगोट, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, गैमेट्स का फर्टिलाइजेशन कराया, ये भी हैप्लॉइड था ये भी हैप्लॉइड, तो यहाँ पे जो जाइगोट मिलेगा दैट इज डिप्लॉयड। अब इसके अंदर मियोसिस होगी तो यहाँ पे हमारा स्पोर बनेगा और ये स्पोर डिपेंडेंट है हमारा। देखो 2019 का जो मैंने क्वेश्चन पेपर कराया ना उसको देखना, उसके ना दो क्वेश्चन हमारे लाइफ साइकिल से आए हुए हैं। यहाँ पे यूँ पूछा गया था कि लाइफ साइकिल से ही क्वेश्चन है कि कौन सा फेज डिपेंडेंट है और कौन सा इंडिपेंडेंट है। 2019 का पहला और थर्ड क्वेश्चन शायद तो यही है, पहला और थर्ड क्वेश्चन देख लेना, ठीक है। और ये मैंने Achievers Academy की YouTube चैनल पे ही करा रखा है, डाल रखा है, ठीक है, पक्का देखना। और आपको जो वीडियोस देखनी है ना कि पूरा चैप्टर अच्छे से होता है तो आप वो मेरे चैनल पे देख लेना, सक्सेस प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। और ये पीडीएफ भी मैं डाल दूंगी Telegram पे। यहाँ पे देखो गैमीटोफाइट तो पहला फेज था तो ये तो फ्री लिविंग था, लेकिन इसके ऊपर डिपेंडेंट आया है हमारा स्पोरोफाइट फेज। ये मेन प्लांट बॉडी है दैट इज ग्रीन, और जो स्पोरोफाइट होगा वो नॉन ग्रीन होगा, वो इसीलिए डिपेंडेंट है गैमीटोफाइट पे ताकि अपना फूड यहाँ से ले सके। फिर देखो इसके यहाँ पे एक्सेप्शन है, वैसे तो इसकी लाइफ साइकिल हैप्लॉन्टिक होती है, लेकिन कैल्प, एक्टोकार्पस और पोलीसाइफोनिया ये हमारे हैप्लोडिप्लॉन्टिक होते हैं। ये ब्राउन एल्गी है और डिप्लॉन्टिक होती है। पोलीसाइफोनिया रेड एल्गी होती है, एक्टोकार्पस भी हमारी ब्राउन एल्गी होती है। फिर है इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। देखो जो क्लोरेला होती है वो स्पेस ट्रैवलर्स यूज़ करते हैं क्योंकि ये प्रोटीन रिच होती है, ठीक है। तो आप स्पेस में ज़्यादा खाना तो लेके जा नहीं सकते तो क्लोरेला को यूज़ करते हैं। ये तो जनरल साइंस में भी क्वेश्चन आ जाता है। फिर हमारी पोरीफायरा, लेमिनेरिया, सरगेजम, ये तो रेड एल्गी, दो ब्राउन एल्गी, इनको हम एज अ फूड भी यूज़ करते हैं। फिर है एल्गिन और कैरागिन, ठीक है, ये हमने जब वहाँ पे देखा था, ये तो ब्राउन एल्गी की सेल वॉल में है, ये कैरागिन, ये दोनों क्या होते हैं, हाइड्रोकोलाइड्स, रूट्स को मतलब पानी वाले जो रूट्स होते हैं उसको कैप्चर में हेल्प करते हैं। फिर है अगार, अगार किससे ऑब्टेन होता है, हमारी रेड एल्गी से, जेलाडियम और ग्रेसिलेरिया। फिर नेक्स्ट इज ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा के अंदर हम पढ़ेंगे लिवर वॉर्ट्स एंड मोसिस। जो ब्रायोफाइटा होता है उसको हम बोलते हैं amphibians of plant kingdom. Amphibians क्यों बोलते हैं, क्योंकि वो फर्टिलाइजेशन उनका वाटर में होता है। ये प्रॉपरली मैंने ये वाला चैप्टर करा रखा है इसलिए मैं यहाँ पे इतना ये एक एक पॉइंट नहीं बता रही, ठीक है, क्योंकि फिर ऐसे पूरी प्लस वन प्लस टू कवर भी नहीं होगी। हैबिटेट इनका मॉइस्ट सॉइल ही होता है। यहाँ पे इसकी जो लाइफ साइकिल होती है दैट इज हैप्लोडिप्लॉन्टिक।
ठीक है। तो यहाँ पे जो गैमेटोफाइट फेज होता है वो डोमिनेंट है इसके अंदर। फिर है यहाँ पे ये वाला पॉइंट आपको बना, यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है, शायद ब्रायोफाइटा से आया हुआ है। पर आप देखना 2019 का क्वेश्चन पेपर आप देखोगे ना, और इनफैक्ट जो न्यूज़पेपर था उसके अंदर क्या गिवन था कि जब 3-4 दिसंबर को पेपर होगा, जो न्यूज़पेपर की कटिंग में हमने कराया भी है इस चैनल पे कि 2019-20 के अकॉर्डिंग पेपर आएगा। तो बिल्कुल ये नहीं कि 19 वाला ही पेपर आएगा, मतलब 18 से लेके 21 तक के बीच का जो पैटर्न है ना, वैसे क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो उसके अंदर ये वाला टॉपिक अच्छे से इसलिए बोल रही हूँ कि प्लांट किंगडम से बहुत क्वेश्चन आए हुए हैं, तो ये वाला टॉपिक आपको अच्छे से करना है, ठीक है। नॉन ग्रीन होता है और डिपेंडेंट होगा यहाँ पे स्पोरोफाइट। फिर एक चीज़ है कि जो ब्रायोफाइट्स होते हैं उसके अंदर राइजोइड्स प्रेजेंट है। देखो जो एल्गी होती है हमारी, वो तो हमारी थैलोफाइटा होती है, थैलोफाइटा। थैलोफाइटा का मतलब क्या है, जो ये थैलो है मतलब थैलस लाइक बॉडी है। अब थैलस नाम से ही पता चला थैले की तरह, मतलब एक तरीके से यहाँ पे कोई भी ट्रू डिफ्रेंसिएशन नहीं है, ना रूट्स हैं ना लीव्स हैं, कोई भी ट्रू डिफ्रेंसिएशन नहीं है, ट्रू डिफ्रेंसिएशन नहीं है। तो ब्रायोफाइट उससे थोड़ी सी हायर क्लासिफिकेशन है। तो यहाँ पे रूट लाइक स्ट्रक्चर्स आए बट ट्रू रूट्स यहाँ भी एब्सेंट है। तो यहाँ पे राइजोइड्स प्रेजेंट होते हैं हमारे। देखो इसकी लाइफ साइकिल में क्या होता है, गैमेटोफाइट डोमिनेंट बॉडी है, तो गैमेटोफाइट से हमें गैमेट्स मिलेंगे, एंथ्रीडिया मिल गया, आर्किगोनिया मिल गया, इनका फ्यूज़न हमने करा दिया और ये फ्यूज़न होता है वाटर में, इसीलिए इसको बोल देंगे amphibians of plant kingdom. Fertilization से जाइगोट मिलेगा, दैट इज डिप्लॉयड। अब इसके अंदर हमारा क्या होता है, जो जाइगोट बना इससे हमारा स्पोरोफाइट बॉडी बनेगी, ठीक है। फूट हो गया, सीटा, और ये जो राउंड सा बना है दिस इज कैप्सूल। अब ये जो कैप्सूल वाला पार्ट होता है इसके अंदर मियोसिस होगी और यहाँ से हमें स्पोर्स मिलेंगे और इन स्पोर्स से आगे बन जाएगा हमारा गैमेटोफाइट। अब ये जो गैमेटोफाइट है ये फेज हमारा क्या है, डोमिनेंट लेकिन फ्री लिविंग है, डोमिनेंट है, हैप्लोबायोटिक हैप्लोडिप्लॉन्टिक है, लेकिन गैमेटोफाइट डोमिनेंट है और फ्री लिविंग है। लेकिन यहाँ पे जो स्पोरोफाइट है दैट इज ऑल्सो डिपेंडेंट, और जैसे हमारा एल्गी में था, और नॉन ग्रीन है, और ये ग्रीन है तो इसके ऊपर डिपेंडेंट होगा फूड के लिए। फिर इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, जो मॉसेज होते हैं वो फ-, जैसे मॉसेज और लाइकन्स जब रॉक्स होते हैं उसके ऊपर सबसे पहले कॉलोनाइज हुए थे, ठीक है। Food for herbaceous animals, birds and animals. फिर है स्फेगनम। स्फेगनम हमारा क्या है, इसने प्रोवाइड किया था पीट, ये कैसे एज अ फ्यूल यूज़ हुआ था, और जो ट्रांसशिपमेंट की ना लिविंग मटेरियल की उसमें भी यूज़ हुआ था sphagnum. Next is pteridophyte. Pteridophyte से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, फर्स्ट टाइम, अ, हमारे वो किसके अंदर आए थे, वेस्कुलर बंडल, तो वेस्कुलर क्रिप्टोग्राम्स इनको बोला जाएगा, ठीक है। अब इसके अंदर हमारे एक स्पोर्ट्स से क्वेश्चन आते हैं, इनके अंदर मेडिसिनल भी हैं, ये ऑर्नामेंटल भी है। इनको फ-, इनके अंदर क्योंकि फर्न्स आते हैं तो फर्न्स ऑर्नामेंटल होते हैं। इनकी लाइफ साइकिल कैसी है, हैप्लोडिप्लॉन्टिक, ठीक है। होमोस्पोरस भी है, हेट्रोस्पोरस, लेजिना, साल्विनिया, आइसोइड्स, मार्सिलिया।
देखो यहाँ पे जो इनकी लाइफ साइकिल बेशक से हैप्लोडिप्लॉन्टिक है, जैसे हमारी किसकी थी, ब्रायोफाइट्स की, वहाँ तो डोमिनेंट फेज गैमेटोफाइट था, लेकिन यहाँ पे डोमिनेंट फेज है दैट इज स्पोरोफाइट, ठीक है। और इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, और एक वो स्पोर्स वाला इंपॉर्टेंट है, ये आ गया। ये जो होमोस्पोरस है यानी सारे स्पोर्स सेम होंगे, ठीक है। तो मेनली जो टेरिडोफाइट्स होते हैं वो होमोस्पोरस होंगे, लेकिन जो हेट्रोस्पोरस होते हैं वो हमारे साल्वेनिया, स्लेजिनेला, क्योंकि ये एनसीईआरटी में गिवन है, बाकी ये भी आ जाते हैं स्टेट में एनसीईआरटी से तो ऊपर ही आता है, ठीक है। तो यही होता है इसमें। देखो स्पोरोफाइट है तो डिप्लॉयड स्टेज है। अब जो स्पोरोफाइट डिप्लॉयड होगी तो इससे हमें क्या मिलते हैं, स्पोरेंजिया मिलेंगे। एक तो स्मॉल मिलता है, एक लार्ज मिलता है। पूरी लाइफ साइकिल मैं दोबारा बता रही हूँ, वहाँ पे प्रॉपरली कराई है, किसी को डिटेल में करना है तो वहाँ पे कर सकता है। स्मॉल स्पोरेंजिया मियोसिस होगा इनके अंदर, यहाँ से तो माइक्रोस्पोर, छोटा वाला उससे माइक्रोस्पोर मिलेगा, बड़ा वाले से मेगास्पोर मिलेगा। अब जो छोटा वाला है उससे मेल बन जाएगा और जो बड़ा वाला है उससे फीमेल बनेगी। अब ये जो मेल है दैट इज़ फ्री लिविंग, जो फीमेल गैमेटोफाइट है डिपेंडेंट है। इसमें एक चीज़ ये है, यहाँ पे जब वहाँ वहाँ पे मैंने प्रॉपरली करा है, ये जो फीमेल गैमेटोफाइट है ना, ये हमारा वहाँ पे लगा रह जाता है, मतलब इस तरीके से जो लीफ है वहाँ पे अटैच रहता है उसके अंदर, ठीक है, यहाँ पे अटैच रहता है। इसी की वजह से सीड हैबिट डेवलप होती है हमारी टेरिडोफाइट्स में। ये क्वेश्चन भी आ जाता है कि सीड हैबिट किसके अंदर डेवलप हुई, मतलब प्रीकर्सर ऑफ सीड हैबिट, तो that was developed in pteridophytes. ये आ गया कंडीशन टू मेक सीड्स, तो हेट्रोस्पोरी हमारी कंडीशन होती है। यहाँ पे हमारी क्या थी, डिपेंडेंट फीमेल गैमेटोफाइट था, हार्ड इंट्यूबमेंट थी, ये सब कंडीशन थी। तो precursor of seed habit I pteridophytes के अंदर। फिर है हमारे जिम्नोस्पर्म्स। जिम्नोस्पर्म्स में डोमिनेंट स्टेज होती है दैट इज स्पोरोफाइट, ठीक है, क्योंकि इनकी लाइफ साइकिल होती है डिप्लॉन्टिक। इसके अंदर हमारी देखो एज ऑफ साइकाड्स आ जाती है, गिंको, लिविंग फॉसिल, ये सबसे लंबा वाला हमारा जिम्नोस्पर्म। फिर है हमारा पाइनस और साइकस, ये जो कॉनिफर्स होते हैं ये मेनली जो भी ठंडी जगह होते हैं ना वहाँ पे मेनली जिम्नोस्पर्म्स प्रेजेंट होते हैं। ये इनके स्पेशल फीचर्स है। यहाँ पे जो जिम्नोस्पर्म्स हैं उनके अंदर वेसल एब्सेंट होती है, एल्ब्यूमिनस सेल्स होते हैं, सीव सेल्स होते हैं। एक सेकेंड रुको, एक चीज़, एक पॉइंट और था यहाँ, पता नहीं मैंने कहाँ लिखा था।
देखो कुछ पॉइंट्स हैं वो बताती हूँ यहाँ पे, एक मिनट रुको। देखो हमारी एक क्वेश्चन है, ड्रग एफीड्रेरिन, ये हमें ऑब्टेन होती है, ठीक है, जिम्नोस्पर्म से, मतलब ऑब्टेन एफिड्रा है प्लांट पर मतलब जिम्नोस्पर्म्स में ही है। फिर दूसरी है एक टेक्सोल की, हमारी टेक्सोल ड्रग है, कैंसर ट्रीट करती है, वो भी हमें मिलती है जिम्नोस्पर्म से। फिर है एक और पूछा गया है हमारा, ये क्वेश्चन है कुछ, साइकस रेवोल्यूटा, ये स्पीसीज है इसकी साइकस रेवोल्यूटा, तो ये हमें मिलता है सेगो पाम, ठीक है, ये भी एक लिविंग फॉसिल है। किसी को नहीं याद हो रहे तो मतलब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एक ये एक बार क्वेश्चन आया हुआ है कि चिलगोजा किससे मिलता है, चिलगोजा, तो ये मिलता है हमें पाइनस से। पाइनस की कौन सी स्पीसीज से ये हमें मिलता है, गेर गेरार्डिने, ठीक है। तो इस तरीके से ये चिलगोजा, ये क्वेश्चन एक बार आया हुआ है। ए, कुछ और है एडिशनल पॉइंट्स वो भी देख लो। चिरपाइन, चिरपाइन हमें किससे मिलता है, पाइनस रॉक्सी, क्या स्पेलिंग है, रॉक्सी बर्गी, ठीक है। नेक्स्ट इज खासी पाइन, चलो खासी पाइन नहीं पूछा था, चिरपाइन थोड़ा ध्यान रख लेना। और एक है जो गिंकगो, इसको हम लिविंग फॉसिल बोलते हैं। लिविंग फॉसिल क्या है, जो पुराने टाइम से एज इट इज़ आ रहे हैं, मतलब बहुत ही माइनर चेंज हुआ है, ये लिविंग फॉसिल है और इसको मेडन हेयर ट्री भी बोलते हैं, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और पाइनस हमने पढ़ा देखा कि माइक्रोराइजल एसोसिएशन करता है, और जो साइकस है ये हमारे इसके अंदर कोरेलॉइड रूट्स प्रेजेंट होती हैं, कोरेलॉइड रूट्स होती हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं हमारे। देखो यहाँ पे एक एक्सेप्शन और है, ये देखो यहाँ पे वेसल्स, हमने देखा वेसल्स एब्सेंट है, लेकिन जो जिनेटेल्स होते हैं हमारे, ठीक है, जिनेटेल्स होते हैं उनके अंदर वेसल्स प्रेजेंट है, और इसी का एग्जाम्पल है हमारा एफिड्रा, और इस एफिड्रा से हमें क्या एक वो मिलती है, ड्रग मिलती है। यही कुछ पॉइंट्स थे एक्स्ट्रा, ठीक है। यहाँ पे डबल फर्टिलाइजेशन एब्सेंट होता है। फिर है एंजियोस्पर्म्स। एंजियोस्पर्म्स को हम फ्लावरिंग प्लांट्स बोलते हैं। यहाँ पे भी जो साइकिल होती है, लाइफ साइकिल होती है, दैट इज डिप्लॉन्टिक, तो डोमिनेंट फेज होगा स्पोरोफाइट, ठीक है। इसमें आपको याद रखना है डबल फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है।
ये वाला पॉइंट कि सेवन सेल्ड होता है हमारा, ठीक है, गैमेटोफाइट और थ्री सेल्ड एगेप्रेटस। पूरा ये ना जो क्लास प्लस टू का सेकंड चैप्टर है वहाँ पे जो डायग्राम गिवन है सेवन सेल्ड एट गैमेट, इस तरीके से वहाँ से क्वेश्चन आता है। एक ये ओव्यूल याद रखना, यहाँ पे ऑर्थोट्रोपस होता है, एनाट्रोपस होता है। फिर देखो कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं एनसीईआरटी से रिलेटेड, ये इस चैप्टर से नहीं है वैसे मतलब पूरी एनसीईआरटी से रिलेटेड है कुछ कुछ पॉइंट्स। जोसेफ प्रिस्ले ने क्या बताया था, ये फोटो उसमें हमारा प्लांट फिजियोलॉजी से चैप्टर है, फोटोसिंथेसिस इन हाई प्लांट से। जोसेफ प्रिस्ले का एक्सपेरिमेंट था, वो एक्सपेरिमेंट आप पढ़ लेना अभी, मतलब वो है ग्लास जार के अंदर माइस था और कैंडल थी, तो क्या देखा था इसने, जब कैंडल लाइट थी मतलब जली हुई थी कैंडल, तो कुछ टाइम तक तो ये कैंडल क्या हुई, जल रही है, तो इसने यहाँ पे जो जार के अंदर ऑक्सीजन थी कंज्यूम कर ली, तो, तो ये क्या मर जाएगा, माउस मर गया, ठीक है। फिर इसने कैंडल लाइट नहीं करी, तो इस तरीके से क्या हुआ, एक क्वेश्चन यहाँ तो इस तरीके से इसने एक्सपेरिमेंट किया था। दूसरी बार में इसने क्या किया था, यहाँ पे कैंडल की जगह एक प्लांट यहाँ पे मिंट उगाया था यहाँ पे इसने, तो क्या हुआ था, जो प्लांट है वो ऑक्सीजन यहाँ पे वो भी कंज्यूम कर रहा था। और एक क्वेश्चन यहाँ से ये आता है, ये प्लांट जो शेड के अंदर ग्रो कर रहे हैं ना, इसको हम बोलते हैं स्कियोफाइट्स। और ये वाली भी एक डेमो वीडियो इस पर फोटोसिंथेसिस वाली डली हुई है, अगर आप देखना चाहते हैं तो Achievers Academy YouTube चैनल पे देख लें। जोसेफ प्रिस्ले का क्या है, essential role of air in growth of green plants, इसने डिस्कवर्ड की थी ऑक्सीजन। रॉबर्ट ब्राउन ने क्या डिस्कवर किया था, फर्स्ट डिस्कवर्ड न्यूक्लियस। फिर है हमारी एक बॉटनिस्ट था, एक जूलॉजिस्ट था, स्क्लेडियन एंड स्केवन, इन्होंने इसने प्लांट के ऊपर किया क्योंकि बॉटनिस्ट है, इसने प्लांट और एनिमल दोनों पे किया। फिर है रुडोल्फ वर्चर ने क्या किया था, ओमनी सेलुला ई सेलुला, की जो पुराने सेल है ना उससे ही नए सेल अराइज हुए हैं, कि मतलब जो एक प्री एग्जिस्टिंग सेल है ना उसी से अगली लाइफ जनरेट हुई है, ठीक है, पाश्चर ने। फिर देखो जो ग्रिगर जॉन मेंडल है उसने एक्सपेरिमेंट किया था गार्डन पी के ऊपर, और आगे इसने प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस वो बताई थी। फिर है जो जूलियस वॉन सैक है, इसने हाइड्रोपोनिक्स को डेवलप किया था। हाइड्रोपोनिक्स क्या है, हाइड्रो मतलब वाटर, मतलब पानी है उसके अंदर इसने मतलब मतलब जो वाटर था उसके अंदर इसने असेंशियल न्यूट्रिएंट्स डाले और इस तरीके से मतलब प्लांट्स की ग्रोथ की थी, ठीक है, सॉइल के अंदर नहीं की थी, न्यूट्रिएंट मीडियम के अंदर की थी। डाउन सिंड्रोम किसने डिस्कवर किया था, लैंगडन डाउन ने। फ्रेडरिक मिशर ने फर्स्ट आइडेंटिफाई किया था डीएनए को और उसका नाम दिया था न्यूक्लिन।
देखो फिर हमारे एनिमल किंगडम, ठीक है, एनिमल किंगडम में हम देखो, देखो हमने हमारे कुछ फाइलम है। सबसे पहले पॉरीफेरा, फिर हमारे सिलेंट्रेट्स आते हैं, फिर हमारे सिटेनोफोरा आते हैं, उसके बाद आएंगे प्लेटीहेलमिन्थिस, एस्केलमेंथिस, फिर Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata और कॉर्डेटा। तो यहाँ पे आपको इनकी जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स देखो, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। तो सबसे पहले हमारे पोरीफेरा, इनके अंदर क्या होता है, ये एसिमेट्रिकल होते हैं, ठीक है। एक यहाँ पे जो गैस्ट्रोपोड्स होते हैं हमारे किसके अंदर आते हैं, मोलस्का के अंदर, वो भी एसिमेट्रिकल होते हैं। फिर हमारे हैं रेडियल और बायलेटरल में इसको करेंगे। रेडियल क्या होते हैं, मतलब इस तरीके से जो पूरे मतलब एक सबस्ट्रेटम से अटैच होते हैं, तो ये हमारे वो होते हैं सिलेंट्रेट्स और हमारे सिटेनोफोरा। फिर हमारे बायलेटरल, बायलेटरल कौन कौन से होंगे, ये बचे हुए सारे बायलेटरल है। पहला पॉरीफेरा एसिमेट्रिकल, फिर दो हमारे हैं रेडियल, कौन कौन से, निडेरिया और सिटेनोफोरा, ठीक है। उसके बाद हमारे क्या हो गए, जो बचे हुए हैं हमारे कौन कौन से, प्लेटीहेलमिन्थिस, एस्केलमेंथिस, एनालिडा और कौन सा है हमारा एनालिडा के बाद आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा और हमारा हेमिकॉर्डेटा एंड कॉर्डेटा, सारे बायलेटरल है। अब देखो हमें पता है कि हमारे क्या होती है बॉडी की जो थ्री लेयर्स होती हैं, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म। अब क्या थी ये जो मेसोडर्म है ना, ये स्टार्टिंग में मतलब मेसोडर्म यहाँ पे यूँ पाउच से बनाती है, मतलब एक सिलोम कैविटी बनाती है। तो यहाँ पे जो स्टार्टिंग में सिलोम प्रेजेंट नहीं थी, तो इसको ये किस किस के अंदर नहीं थी, हमारे सिलेंट्रेट्स और सिटेनोफोरा के अंदर। लेकिन धीरे धीरे क्या हुई, ये एसिलोमेट यहाँ पे प्लेटीहेलमिन्थिस। सबसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है जो सूडोसिलोम मतलब ट्रू सिलोम तो यहाँ भी नहीं आई क्योंकि होलो थी, मतलब इस तरीके से थी, ट्रू सिलोम नहीं थी। तो जो फॉल्स सिलोम स्यूडोसिलोमेट होते हैं दैट इज एस्केलमेंथिस। इसके बाद जितने भी आएंगे दैट इज सिलोमेट्स, मतलब ट्रू सिलोम प्रेजेंट है। जो इकाइनोडर्मेटा हैं उनके अंदर क्या होते हैं, रेडियल और बायलेटरल दोनों होती हैं, अडल्ट और लार्वल फॉर्म। फिर पहला है हमारा पॉरीफेरा। अब देखो जो पॉरीफेरा है, पॉरी मतलब पोर्स और फेरा मतलब बियरिंग। तो जितने भी जो भी हमारे पोर बियरिंग एनिमल्स होते हैं वो हमारे आते हैं पॉरीफेरा के अंदर, ठीक है। तो पॉरीफेरा में यही आएगा। अब पॉरीफेरा की एक और हमारी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है, इसमें कॉलर सेल्स होते हैं जिसको हम कॉइनोडर्म भी बोलते हैं, ठीक है। इस तरीके से फ्लास्क शेप के होते हैं।
ठीक है, ये इस तरीके से प्रेजेंट होते हैं। अब एक और इंपॉर्टेंट इसकी कैरेक्टरिस्टिक है, जो पोरीफेरा होता है इनके अंदर हमारे क्या होते हैं, वाटर कैनाल सिस्टम प्रेजेंट होता है। वाटर कैनाल किस तरीके से, जैसे हम साइकोन इसका एग्जाम्पल बना लिया है, ठीक है, इसके अंदर यहाँ छोटे छोटे पोर्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं ओस्टिया, और ये ऊपर वाला जो ओपरकुलम सा बना दिया इसको हम बोलते हैं ओपरक्यूलम। अब बाहर ये सराउंडिंग में वाटर है क्योंकि ये मेराइन स्पीसीज है। अब ये वाटर हमारा इन ओस्टिया के थ्रू ही एंटर करता है, तो इसको और फिर ये हमारा यहाँ से आउट करता है, तो इसको हम बोलते हैं वाटर कैनाल सिस्टम। ठीक है, अब ये जो वाटर कैनाल सिस्टम है इस ये हमारे यहाँ पे तीन टाइप्स का है, ascon, sycon and leucon. Ascon ascon type का जो कैनाल सिस्टम होता है ये सिंपलेस्ट टाइप का है, और किसके अंदर होता है ये हमारा ल्यूकोसोनिया। ठीक है, डायरेक्ट पूछा जा सकता है एस्कोन किसके अंदर होगा, ल्यूकोसोनिया। ये किस, इसमें क्या होगा, ओस्टिया के, जैसे मैंने ये बताया ये यहाँ पे पोर है, इसको मैंने ओस्टिया बोला, ओस्टिया के थ्रू पानी जाएगा, यहाँ पे जो कैविटी है इसको मैं बोलूँगी स्पॉन्जोसिल, और ऊपर ये है हमारा ओस्कुलम, यहाँ से निकल जाएगा। तो बिल्कुल सिंपल हुआ, यहाँ से एंटर किया और यहाँ से निकल गया। तो ये हमारा ल्यूकोसोनिया में होगा और एस्कोन टाइप का होगा। दूसरा है साइकोन टाइप का। साइकोन टाइप में क्या होगा हमारा, ठीक है, इसको यहाँ पे क्या होता है हमारी ये मतलब और डिटेल में पढ़ते हैं तो यहाँ पे दो लेयर्स होती है, एक पिनाकोडम होती है बाहर वाली, अंदर एक होती है काइनोडम। ये ज़्यादा डिटेल में हो जाएगा, ठीक है, तो ये तो बैच में ही हो रखा है मतलब इतना तो अभी पॉसिबल नहीं है। तो इस तरीके से हमारे एक पहले लेयर से जाएगा, जैसे यहाँ पे ये बाहर पिनाकोडम, ये काइनोडम, यहाँ पे इनकरेंट कैनाल, ठीक है, जैसे ये मैं यूँ बनाऊँ, ये पॉरीफेरा तो मैंने वहाँ पे भी सक्सेस प्लेटफॉर्म पे भी करा रखा है, तो आप वहाँ पे भी देख सकते हैं इस डायग्राम को, ठीक है। डायग्राम बनाने में बहुत टाइम लगता है। ऑस्टिया इनकरेंट कैनाल और फिर ये प्रोजोपाइल के थ्रू रेडियल कैनाल और एपोपाइल के थ्रू स्पॉन्जोसिल और फिर हमारा इसमें, तो इसका एग्जाम्पल है साइकोन, ठीक है, इनके एग्जाम्पल आप ध्यान रखना। फिर है ल्यूकोन टाइप का। ल्यूकोन टाइप का होता है हमारा Spongilla, that is fresh water sponge. फिर देखो यहाँ से एक बार क्वेश्चन आया था कि ऐसा कौन सा हमारा मतलब स्पीसीज है क्लायोना, जिसका आंसर था कि that is harmful to pearl industry. ये क्वेश्चन आया हुआ था एक बार, बीस में आया था या इक्कीस में, मतलब ये क्वेश्चन आया था कि कौन सी स्पीसीज है जो हार्मफुल है पर्ल इंडस्ट्री। क्यों? बिकॉज ये जो क्लायोना होता है, जैसे जो ये इस तरीके से सिप्पी सी होते हैं जिनके ऊपर, जिनके अंदर पर्ल्स होते हैं, उस पर यहाँ पे यूँ अटैच हो जाता है और उसके अंदर यूँ मतलब छेद कर देता है, बोरिंग, इसीलिए इसको हम बोलते हैं बोरिंग स्पॉन्ज। बोर मतलब एक गड्ढा कर देता है, तो यहाँ पे इसको बोलते हैं हम क्लायोना। तो Cliona is harmful to pearl industry. फिर है यू स्पॉन्जिया। यू स्पॉन्जिया हमारा मतलब बिल्कुल वाइट वाइट स्पंजी सा होता है, इसको बोलते हैं बाथ स्पॉन्ज, इसके अंदर स्पॉन्जिन फाइबर्स होते हैं। फिर है यूप्लेक्टेला, ये क्या होता है जापान के अंदर ना मतलब ब्राइड को गिफ्ट करते हैं, तो इस ये मतलब बहुत सुंदर सा होता है, वाइट कलर का ट्रांसपेरेंट सा यूप्लेक्टेला, इसलिए इसको बोलते हैं वीनस फ्लावर बास्केट।
फिर है ये हो गया, गिफ्ट देते हैं। ल्यूकोसोनिया हमने देख लिया, हमारा सिंपल टाइप का इसमें कैनाल सिस्टम होता है, एस्कोन टाइप का। हाँ, फिर हमारा इससे भी क्वेश्चन आता है क्लैनिना। ये ना बिल्कुल इस तरीके से दिखते हैं जैसे ग्लव्स नहीं होते वाइट वाइट, वो प्रिंसेस पहनती है मेनली ये इंग्लैंड वगैरह वाली, तो इस तरीके का ये दिखता है, तो इसलिए इसको बोलते हैं डेड मैन फिंगर या फिर मरमेड ग्लव्स। कैलिना, इसको क्लायोना से डिफ्रेंशिएट अलग करना। Sycon is the crown sponge या फिर अर्न स्पॉन्ज बोलते हैं। दूसरी है हमारा सिलेंट्रेट्स। सिलेंट्रेट्स में हमारा क्या होता है, दो फॉर्म होती हैं। एक तो ये एक्सक्लूसिवली मेराइन स्पीसीज हैं, ठीक है, इसमें हमारी दो फॉर्म होती हैं, एक तो होती है हमारी पॉलिप फॉर्म, दूसरी होती है हमारी मेड्यूसा फॉर्म। इस तरीके से एक तो यूँ फ्री लिविंग होगी और एक हमारी पॉलिप फॉर्म जैसे हाइड्रा में होती है इस तरीके से होगी, ठीक है। एक तो सबस्ट्रेटम से अटैच होती है, एक फ्री लिविंग, तो दो फॉर्म्स होती हैं। अब ये दो फॉर्म्स है ना, ये आपस में चेंज भी होती रहती हैं, पॉलिप मेड्यूसा मोडिसा। तो इस वाली फॉर्म को, इस, इस ये जो मेथड है ना कि इस तरीके से ये चेंज होती है, इसको हम बोलते हैं मेटाजेनेसिस। और इसका एग्जाम्पल होगा जिस जो ये इस तरीके से चेंज होते हैं, इसका एग्जाम्पल होता है हमारा ओबेलिया। तो पॉलीमॉर्फिक निडेरियन होता है। फिर एडमेशिया, इनके ना एग्जाम्पल्स जो एनसीईआरटी में गिवन है उनके कॉमन नेम के साथ याद कर लेना। गैस ग्लैंड्स होती है हमारी फिजेलिया में, और जो मूंगा होता है वो हमें मिलता है कोरेलियम रुब्रम से, एक बार ये भी पूछा गया। फिर इसके बाद आते हैं हमारा एक आता है third phylum that is Ctenophora. अब जो सिटेनोफोरा होता है इस ये क्या होता है, इसके अंदर मेन कैरेक्टरिस्टिक है, इसमें छोटा सा ही है, बायोल्यूमिनेसेंस ये शो करते हैं। बायोल्यूमिनेसेंस जैसे जुगनू नहीं देखे, एक लाइट सी जनरेट होती है, तो इस तरीके से ये बायोल्यूमिनेसेंस शो करते हैं। फिर इसके अंदर एक और पॉइंट है, एट कॉम प्लेट्स होती हैं जो लोकोमोशन के लिए हेल्प करती हैं, ठीक है। इसका जो लार्वा होता है that is सीडीपिड लार्वा, एक ही लार्वा होता है। लार्वा की लार्वा भी कराऊंगी मैंने, उसकी भी पीडीएफ अटैच किया है, सीडीपिड लार्वा। फिर इसके बाद हमारा फोर्थ फाइलम होता है प्लेटीहेलमिन्थीस, जिसके अंदर फ्लैट वॉर्म्स हैं, ठीक है। उसमें लार्वा से ही मेनली क्वेश्चन आते हैं या फिर उनकी स्पीसीज प्रॉपरली स्टडी करनी पड़ती है। उसके बाद है एस्केलमेंथिस, जिसको मैंने बोला सूडोसिलोमेट, वहाँ पे भी उसके लार्वा से क्वेश्चन आते हैं। जो प्लेटीहेलमिन्थीस और एस्केलमेंथिस है ये दोनों और एक इकाइनोडर्मेटा, इन तीनों के लार्वा से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। फिर हमारा आता है आर्थो एनेलिडा आता है जिसके अंदर अर्थवॉर्म आ गया, वहाँ पे भी लार्वा। और फिर हमारा आर्थ्रोपोडा जो कि लार्जेस्ट फाइलम है, ठीक है, लार्जेस्ट फाइलम।
यहाँ पे देखो जो आर्थ्रोपोडा है उसमें रेस्पिरेटरी सिस्टम से क्वेश्चन आ जाते हैं। जो इनका रेस्पिरेटरी सिस्टम इंसेक्ट्स का क्या होता है, ट्रैकियल ट्यूब्स। अब जो एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स हैं जिसको हम क्रस्टेशियंस बोलते हैं, उनका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है दैट इज थ्रू गिल्स। फिर है ल्यूमुलस जिसको किंग क्रैब बोलते हैं या होर्शू क्रैब, इनका होता है बुक गिल्स। स्पाइडर स्कॉर्पियंस का बुक लंग्स। फिर है ब्लड वेस्कुलर सिस्टम। जो आर्थ्रोपोडा होते हैं इनका जो ब्लड होता है वो रेड नहीं होता, वाइट वाइट सा होता है। जैसे देखो कॉकरोच को मारोगे तो वाइट वाइट सा ही निकलता है, तो उसको हम बोलते हैं हीमोलिम्फ, जो कि कलरलेस होता है, ओपन टाइप का होगा, ठीक है, कोई रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं है। फिर जो क्रस्टेशियंस होते हैं उनके अंदर ब्लू कलर का प्रेजेंट है, that is haemocyanin, haemocyanin copper containing, एक बार ये भी पूछा गया है। फिर हमें आर्थ्रोपोडा में एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स, एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर कैसे होते हैं, जो इंसेक्ट्स होते हैं उनके अंदर माल्फीजियन ट्यूब्यूल। रेस्पिरेटरी क्या पढ़ा हमने, ट्रैकियल ट्यूब्स। क्रस्टेशियंस के अंदर एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर एंटीनल और ग्रीन ग्लैंड्स, लिम्युलस के अंदर कॉक्सल ग्लैंड्स। फिर है हमारा इनका नाइट्रोजीनियस वेस्ट, इनका अगर ये वाटर में प्रेजेंट है जैसे एक्वेटिक आर्थ्रोपोड क्रस्टेशियंस, इनका तो हमारा क्या होता है अमोनिया और यूरिक एसिड का जो टेरेस्ट्रियल है। फिर आर्थ्रोपोड्स में बैलेंसिंग ऑर्गन प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं स्टेटिस्ट, और ये स्टेटोसिस्ट किसके अंदर होता है, एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स के अंदर। और एक ना हमारे मोलस्का से आया हुआ है क्वेश्चन, सेंसिंग ऑर्गन होता है उनके अंदर स्टेटोसिस्ट, किसके वहाँ पे ऑप्शन में गिवन था एप्पल स्नेल, तो ये क्वेश्चन एक बार आया हुआ है, ठीक है। और आर्थ्रोपोड्स में ये बैलेंसिंग ऑर्गन प्रेजेंट है। देखो लार्वा, पॉरीफेरा है, पॉरीफेरा के अंदर ये आपको क्लास याद नहीं करनी है, ठीक है। तो साइकोन का लार्वा होता है दैट इज एम्फीब्लास्टुला, ठीक है। फिर उसके बाद ल्यूकोसोनिया का पेरेंट का, इसका आप याद कर लो रैप, ठीक है। डायरेक्ट यूँ पूछा जा सक जाता है कि इनमें से पॉरीफेरा का कौन सा है, ये स्पीस जीनस भी अगर नहीं याद हो रहा है तो बेशक मत करो। पॉरीफेरा का रैप होता है, ठीक है, रेगोन एम्फीब्लास्टुला पेरेन्काइमुला। फिर है हमारा सिलेंट्रेट। सिलेंट्रेट का होता है हमारा, देखो एक तो हो गया जो मेनली पूछा जाता है प्लेनुला, हाइड्रोट्यूबा और एफ एफायरा आता है, एफायरा, हाइड्रोट्यूबा, प्लेनुला। अब देखो हाइड्रा इसकी स्पीसीज बहुत ही कॉमन सी है, पॉलीफॉर्म, तो हाइड्रूला, हाइड्रा से हाइड्रूला, फिर हाइड्रूला प्लेनुला एक जैसे से हो गए, हाइड्रा से हाइड्रोट्यूबा भी याद रह जाएगा, एफायरा बस एक बच गया दैट इज स्काईफुला। मतलब इस तरीके से कर लो, दो तीन बार पढ़ोगे हो जाएगा ये वाला तो। फिर है हमारा वो सीडीपिड लार्वा, उसका एक ये था। फिर है प्लेटी हेलमेंथिस, यहाँ से आपको क्वेश्चन आ जाते हैं। हेक्साकेंथ लार्वा मेनली पूछा जाता है, मिर्केडियम इसी का होता है हमारा, ठीक है। इसकी तो ये आप स्पीसीज भी अगर याद कर सकते हो तो स्पीसीज भी कर लेना। फेशियोला का पूछा गया था एक बार, ये मिर्केडियम लार्वा आया हुआ है, ठीक है। ये स्पोरोसिस्ट, रीडिया, सर्शीरिया, मेटासर्शीरिया।
ठीक है, देखो सर्शेरिया से याद रहेगा मेटासर्शेरिया, फिर रेडिया, स्पोरोसिस्ट, मिर्केडियम, ठीक है, ये सारे लार्वा। फिर हमारा हेक्साकंथ लार्वा, सिस्टेरियस ब्लैडर वॉर्म जिसको बोलते हैं, ये वाला ऑप्शन में एक बार आया हुआ है। तो यहाँ से इस लार्वा से क्वेश्चन दो बार आया हुआ है और सेम ही क्वेश्चन आया हुआ है। फिर यहाँ से ये म्यूलर लार्वा आया हुआ है एक बार, म्यूलर्स लार्वा आपको पता होना चाहिए। फिर है हमारा एस्केलमेंथीज, एस्केलमेंथीज से भी ये वाला रेप्टिफॉर्म एक बार पूछा गया, फिलारीफॉर्म पूछा गया, ये लार्वा आपको पता होना चाहिए एस्केलमेंथीज के। फिर इसमें एक ही लार्वा इंपॉर्टेंट है, ट्रोकोफोर लार्वा, ठीक है। बाकी अगर किसी को याद होते हैं जैसे मैगोट्स हो गया, रिगलर्स हो गया, नोपोलिस तो आर्थ्रोपोड्स में भी काफ़ी बार आएगा। देखो नोपोलिस काफ़ियों का लार्वा होता है, ट्रोकोफोर इंपॉर्टेंट है, नोपिलस जैसे कई बार होता है ऑप्शन में चार पांच दे देते हैं तो आपको बीच में से एक भी पता हो ना तो ऑप्शन एलिमिनेट कर देते हैं। तो अगर सारे नहीं हो रहे ना तो बीच बीच के जैसे नोपोलिस इंपॉर्टेंट है, मैगोट्स इंपॉर्टेंट है, रिगलर, ट्रोकोफोर। फिर वेलिगर्स लार्वा इंपॉर्टेंट है मोलस्का का, ट्रोकोफोर सब में आता है, लोवंस लार्वा, ग्लोकाइडम मोलस्का के भी ईजी हैं। फिर हमारा इकाइनोडर्मेटा के लार्वा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। मेनली क्वेश्चन मैंने बताया ना इकाइनोडर्मेटा के प्लेटीहेलमिन्थीस, एस्केलमेंथीस से आते हैं। बाइपेनेरिया, इसमें सारे में पीछे ना रिया रिया सा ऐसा साउंड आएगा, डोलेरिया और केलेरिया, ओफियोप्लोटस, क्योंकि देखो इसके अंदर जो स्पीसीज आती हैं जैसे स्टारफिश वगैरह ये सब आती हैं थोड़ी इकाइनो टाइप की। और इसके अंदर एक और इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक होती है वाटर वेस्कुलर सिस्टम, और जो पॉरीफेरा था उसके अंदर वाटर कैनाल सिस्टम था, ठीक है। ओफियोप्लाइटस, डोलेरिया मतलब टोनेरिया, इस तरीके की यहाँ पे स्पीसीज होती हैं। फिर कॉर्डेटा के लार्वा आते नहीं है, एक्सोटल एक बार पूछा गया है, टेडपोल। फिर हमारी कनेक्टिंग लिंक से भी दो बार क्वेश्चन आए हैं। देखो जैसे ये आया नहीं है, वायरस किसके बीच में, लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में स्पीसीज, मिक्सोमाइसिटीज, प्रोटिस्टा और फंजाई के बीच में, एक्टिनोमाइसिट, बैक्टीरिया और fungi, euglena animal and plants के बीच में। फिर प्लांट किंगडम में जो साइकस है, जिम्नोस्पर्म है, तो वो टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म के बीच में कनेक्टिंग लिंक है। जेनेटम, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। देखो ये वाला सिटेनोफोरा, सिलेंट्रेट्स और प्लेटीहेलमिन्थीस, नियोपिलना ये वाला याद कर लेना, एनालिड्स और मोलस्का के बीच में है। फिर है टोर्नारिया लार्वा, इकाइनो और कॉर्डेटा के बीच में, ट्रोकोफोर लार्वा, एनालिड और मोलस्का, ये दो तीन, अब तक ये तीन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये वाला एग्जाम में आ चुका है हमारा, और ये वाला, ठीक है। आर्कियोपेट्रिक्स रेप्टाइल्स और बर्ड्स के बीच में, ऑर्नाइथोकस डक बिल्ड प्लेटिपस, इससे एक क्वेश्चन और आ जाता है। ये एग लेइंग मैमल्स हैं, क्योंकि मैमल्स एग ले नहीं करते ना, तो ये इकलौता है एग लेइंग मैमल्स, तो duck billed platypus reptiles and mammals के बीच में।
फिर देखो वर्टिब्रेटा को हम क्लासीफाई करते हैं अगंथा मतलब जो जॉलेस हैं, ग्नेथोस्टोमा जो मतलब जो बियरिंग है। फिर जो अगंथा है उसको फर्दर क्लासीफाई करेंगे साइक्लोस्टोमा और ये ओस्ट्राकोडर्मी जो एक्सटिंक्ट हो गई। और इसमें जो जो वाली है हमारी जो पिसिस और टेट्रापोडा। क्वेश्चन यहाँ से एक बार आया हुआ है, यहाँ पे जो as it is N C E R T की ना तीन चार लाइन दे दी कि कौन सी इसमें से इनकी कैरेक्टरिस्टिक है। देखो जो पिसेस होती हैं वो फिशेज होती हैं, तो स्टडी ऑफ फिशेज को हम एक्थोलॉजी और इनकी एज ऑफ पिसेस होता है दैट इज़ डिवोनियन पीरियड, ये भी एक बार पूछा गया इसलिए डाल दिया। अब देखो यहाँ से क्वेश्चन आया था, इनकी तीन चार कैरेक्टर्स देखो, सी से कॉन्ड्र कॉन्ड्रिसाइथिस तो ये कार्टिलेजेनियस, ओस्टियो फिर बोनी हो जाती हैं। फिर इनके कौन कौन से पॉइंट से स्केल से पूछा गया था, स्विम ब्लेडर, फर्टिलाइजेशन और विविपेरस, ये चार पॉइंट्स इनके इंपॉर्टेंट है जो मेनली पूछे जाते हैं। एक ये वाला बस, सॉरी एक ये बस, यही पॉइंट्स हैं। फिर है एम्फीबियंस जो दोनों जगह पे रहते हैं, टेरेस्ट्रियल भी और वाटर में भी, तो एज ऑफ एम्फीबियंस होती है कार्बोनिफेरस पीरियड। रेप्टाइल्स की age of reptiles Mesozoic, study of reptiles को हर्पेटोलॉजी, स्नेक्स को ओफियोलॉजी, लिजार्ड्स को सोरेलॉजी। फिर है एक बार ये क्वेश्चन, वैसे तो ये पुराने प्रीवियस ईयर में था, पॉइजनस स्नेक से एक बार क्वेश्चन पूछा गया है। पॉइजनस कौन कौन से होते हैं, क्योंकि मेनली हम पाइथन को अजगर को ना नॉन पॉइजनस सोच ले, वो पॉइजनस सोच लेते हैं, पर अजगर और पाइथन नॉन पॉइजनस है। पॉइजनस कौन कौन से है, कोबरा, क्रेट, वाइपर और सी स्नेक। ठीक है, तो एनिमल किंगडम तक हमने कंप्लीट कर लिया, बाकी भी चैप्टर्स हम कर लेंगे। ठीक है, ओके, थैंक यू। और हाँ, जो वो जो किसी को अगर प्लांट किंगडम प्रॉपरली करना है तो आप मेरे चैनल पे भी देख सकते हैं, और 2019 का आप देखना वहाँ से कितने क्वेश्चन आए हैं। ठीक है, इस तरीके से वहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। ओके, थैंक यू। एंड हाँ, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आपको कहाँ मतलब कैसी लगी क्लास। ठीक है, थैंक यू।